Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और medieval history की अपनी सीरीज में आज हम जो अगला टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं वो है Ghurid Invasion. सो, पिछले ही टॉपिक में हमने कवर किया कि किस तरह शुरुआत में गजनविड्स ने भारत पर इन्वेड किया और भारत में आकर लूटमार मचा के गए वो, और पंजाब वाले क्षेत्र को उन्होंने पॉलिटिकली अपने अधिकरण में लिया। लेकिन आज हम समझेंगे किस तरह घुरिड्स ने इन्वेड करना शुरू किया और इवेंचुअली हम दिल्ली सल्तनत की एस्टेब्लिशमेंट तक पहुंचेंगे। आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि अगर उन्होंने अभी तक प्रीवियस सेशन को नहीं देखा है, so make sure they watch each and every previous session. Medieval history as well as world history as well as modern history के सभी मेरी पिछली वीडियोस को एक्सेस करने के लिए studyiq के चैनल पर जाइए, वहां पर आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान तो आप पिछले सेशंस को एक्सेस कर सकेंगे। Make sure you watch each and every video, right. सभी वीडियोस को आप थॉरली कनेक्ट करते हुए नहीं आएंगे, खासतौर पे अगर आप medieval history, medieval India का इतिहास जो है वो अगर फॉलो करना चाहते हैं तो पिछले टॉपिक्स को अगर आप जोड़ते हुए नहीं पढ़ेंगे तो आज का टॉपिक और आगे आने वाले टॉपिक्स के साथ आप थॉरली कनेक्ट नहीं हो सकेंगे, क्योंकि मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी में मैं फैक्ट्स से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स पर बल देता हूँ और ये कि ये पूरी सीरीज है जिसके कॉन्सेप्ट्स आपस में जुड़ते चले जाएंगे। तो make sure you watch each and every video. अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो मेरी वीडियो से ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप निकालना चाहते हैं, मतलब अपने लिए फ़ायदा, तो make sure you watch each and every video. उनमें जो मैंने क-, सवाल पूछे उनके जवाब कमेंट के माध्यम से ज़रूर देंगे और अपना फीडबैक ज़रूर प्रोवाइड करेंगे कि आपको सेशन अच्छे लगे, बुरे लगे, या जैसा भी फील करते हैं आप, ठीक है। तो हैविंग सेड दिस, शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। आज हमें Ghurid Invasion समझना है। सो, पिछले टॉपिक में मैंने आपको क्या बताया था कि किस तरह जो अरबी हैं, है ना, जो अरब्स हैं, अरबियों ने तुर्की ट्राइब्समैन को, टर्किक ट्राइबल पीपल को स्लेव बनाया अपना, और उनको धीरे-धीरे ट्रेन किया, अपनी सेना में भर्ती किया, अपने पर्सनल गार्ड्स की तरह अपॉइंट किया। और ये टर्किक स्लेव्स धीरे-धीरे इनकी रैंक बढ़ती गई और फाइनली इन्होंने सुल्तान का जो है वो सुल्तान तक की रैंक एक्वायर कर ली। गवर्नर का सबसे पहले, जैसे मैंने आपको बताया ना कि समनिद के शाह ने, समनिद एम्पायर के शाह ने गजना के, गजना से उभरते हुए सुबुतगिन को गवर्नर का टाइटल दिया और फिर सुबुतगिन ने बाद में अपने आप को सुल्तान जो है वो घोषित कर दिया और फिर खलीफा ने उसको मंशूर लिख के भी दे दिया कि चलो तुम सुल्तान हो और तुम जो है वो अपना एक्सपेंशन करो, इस्लाम को फैलाओ, हमारा, हमारा नाम लेके जो है वो इस्लाम को फैलाओ तुम, ठीक है। सो, हमने देखा धीरे धीरे कि किस तरह पहले गजना से टर्किक ट्राइब्स जो है वो डेवलप हुई। फिर उसके साथ ही साथ हमने सेलजुक और ख्वारिज्मी के डेवलपमेंट का मैंने आपको थोड़ा सा हिस्सा बताया कि किस तरह वेस्ट एशिया वाले पार्ट में पहले सेलजुक्स और फिर ख्वारिज्म जो है वो टर्किक ट्राइब्स वहाँ पर किन को रिप्लेस करेंगे, जो ईरानियंस या अरेबियन जो पुराने वहाँ पर इस्लामिक स्टेट्स हैं उनको रिप्लेस करेंगे वो, ठीक है। लेकिन भारत में क्या गतिविधि होगी, भारत में इन्वेड करेंगे गजनविड्स और भारत में वो दिल्ली, मथुरा, वाराणसी तक लूटपाट मचा के जाएंगे, लेकिन पॉलिटिकली कंट्रोल करके रखेंगे केवल पंजाब, सिंध, मुल्तान का क्षेत्र, ठीक है। तो ये अगर आपने पिछले टॉपिक देखा है तो आप ये सारे पॉइंट्स जो है वो थॉरली समझते हैं। सो आइए शुरू करते हैं आगे। सो आज हम समझेंगे rise of Ghurids and their advance into India. Bharat में घुरिड्स ने एडवांस किया और जिस तरह गजनविड केवल पंजाब तक के क्षेत्र को ही पॉलिटिकली कंट्रोल में रखना चाहते थे और उससे आगे केवल वो लूटमार मचाना चाहते थे ताकि गजनी या गजना जो शहर है उसकी प्रोमिनेंस वेस्टर्न एशिया और सेंट्रल एशिया का जो पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो है उसमें बढ़ चढ़ कर मतलब ऊपर रहे। इसलिए गजना को मजबूत करने के लिए उसको फंड्स चाहिए थे गजनविड्स को, और फंड्स उनको कहाँ से मिले थे? भारत से, भारत के टेम्पल्स को, भारत के शहरों को, भारत के किलों को लूट के, ठीक है, वहां से उन्हें पैसा मिला। So where Ghaznavids were only mere plunderers, not expansionist. किया उन्होंने एक्सपेंड लेकिन केवल पंजाब तक, उससे आगे दिल्ली तक नहीं किया ना। मेन शहर कहाँ है? दिल्ली है ना, ठीक है, या दिल्ली दुआब का एरिया। सो दिल्ली दुआब के एरिया से आप पंजाब के एरिया, आप गुजरात और बंगाल और नीचे देवगिड़, इस सारे एरिया को कंट्रोल कर लेते हैं, ठीक है, अगर स्ट्रांग शासक होगा तो। तो यहां पर जो बैठेगा, दिल्ली में जो बैठेगा, प्रॉब्लम यह है कि जो दिल्ली में बैठेगा उसको कंदाहर या उसको काबुल या उसको गजना छोड़ना पड़ेगा, ठीक है, या कोई भरोसे का बंदा वहां बिठाना पड़ेगा, क्योंकि दिल्ली में आगे बहुत कमाई बहुत है, है ना, दिल्ली से कमाई बहुत है, लेकिन ये जो चार भुजाएं स्ट्रेच कर रही हैं अपने आप को दिल्ली से, इनको कंट्रोल रखने के लिए बहुत स्ट्रांग, बहुत एफिशिएंट, बहुत ज़्यादा जो है वो डेडिकेटेड एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत है। तो that means अगर कोई शासक गजना, घुर, कंदाहर, काबुल, हेरात, मतलब कहने का मतलब कि पूरा ये अफगानिस्तान, ईरान, अगर सेंट्रल एशिया से उठकर अगर कोई शासक भारत में एक बार एंटर कर जाता है ना, तो उसका वो टेरिटरी छिन जाती है उससे। ये थ्रू आउट इतिहास में देखेंगे, एंशिएंट टाइम में भी देखेंगे। इंडो ग्रीक्स जैसे ही भारत की तरफ एंटर किया तो बैक्ट्रिया वाला रीजन उनसे छिन, छिन गया, है ना। जैसे ही इंडो ग्रीक्स अफगानिस्तान तक आए तो बैक्ट्रिया वाला रीजन उनसे छिन गया। अफगानिस्तान से उन्होंने इंडिया में एंटर किया तो फिर अफगानिस्तान वाला रीजन उनसे छिन गया। इंडिया में जब वो दिल्ली या दिल्ली मतलब दिल्ली दुआब तक के एरिया तक पहुंचे तो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर उनसे धीरे धीरे छिनने लगा।
दिस वाज, ये जो है वो ये सेम पैटर्न जो है वो साकाज ने, सिंथियंस ने, इंडो ग्रीक्स ने, फिर उसके बाद भारत में टर्किक इन्वेडर्स, उनके साथ भी यही हुआ। जैसे जैसे वो भारत में अंदर एंटर करते गए वैसे वैसे उनसे उनका Central Asia as well as Middle East या वेस्टर्न एशियन जो कंट्रोल अगर उनके पास था वो छूटता गया। तो ये जो इंडल्जेंस माँगता है दिल्ली दोआब, ये एक बहुत बड़ी कमिटमेंट है, और ये कमिटमेंट करने के लिए गजनवीड तैयार नहीं थे। उन्हें पता था अगर दिल्ली दोआब पहुँच गए तो गजनी छूट जाएगा, और उनके लिए उनका होमलैंड बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है, ट्राइबल है ना टर्किक, और उनका होमलैंड के लिए वो जान वान दे देते हैं, ठीक है, इस तरह के उनके अंदर इमोशंस है। तो गजनविड्स के लिए होमलैंड बहुत इंपॉर्टेंट था, इसलिए वो अपने होमलैंड से जुड़े रहना चाहते थे, इसलिए वो पंजाब के आगे नहीं गए, राइट, समझ रहे हैं? आई होप आपको ये पॉलिटिकल सिनेरियो समझ आ रहे होंगे, नहीं आ रहे होंगे तो धीरे धीरे इवेंचुअली डेवलप हो जाएगा ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। खैर, लेकिन घुरिड्स, घुरिड्स वो करने को तैयार थे, क्यों? क्योंकि सेलजुक, जब तक गजनविड स्ट्रांग थे तब तक वेस्टर्न एशिया में बुयुद थे, और बुयुद की स्ट्रेंथ इतनी ज्यादा नहीं थी कि वो गजनविड्स को आगे पुश करें, गजनविड काफी स्ट्रांग थे, ठीक है। लेकिन घुरिड जब शक्ति में आए, घुर जब शक्ति में आए, घुर से मतलब, अ, जो टर्किक ट्राइब जो है वो जब वो पॉलिटिकल शक्ति में आई तो वेस्टर्न एशिया में सेलजुक स्ट्रांग होने लगे, और सेलजुक्स ने घुरिड्स पर प्रेशर डाला कि तुम अब इंडिया की तरफ जाओ, ये पूरा रीजन अफगानिस्तान वाला हमें चाहिए, ठीक है। तो घुरिड्स पर वो प्रेशर था, ठीक है। आगे मैं आपको बताऊंगा ख्वारिज्मों की तरफ से भी और सेलजुक्स की तरफ से भी घुरिड्स पर प्रेशर था। घुरिड्स में दो भाई आपको दिखेंगे, ग्यासुद्दीन घुर और दूसरा मोहम्मद मोहम्मद घुर, ठीक है, मोहम्मद घोरी या ग्यासुद्दीन घोरी। ग्यासुद्दीन घोरी जिम्मेदारी लेता है कि वो सेलजुक और ख्वारिज्मों से निपटेगा, और मोहम्मद घोरी को यह जिम्मेदारी थी कि तुम्हें दिल्ली दोआब को कंट्रोल में लाना है, ठीक है। खैर, अब हम देखते हैं कि ये राइज ऑफ घुरिड, घुरिड्स जो है वो डेवलप कैसे हुए। अगर आपको अब धीरे धीरे कॉन्सेप्ट आ गया पकड़ में, ठीक है, वार्म अप हो गया हमारा, तो अब शुरू करते हैं सेशन को, ठीक है। पहला पॉइंट देखिएगा, the rise of power of the Ghurids at Ghur. मैंने आपको बताया था ना, जो जुबलिस्तान का एरिया है वहां से गजनी से ज्यादा दूर नहीं है घुर, और गजनी, या अगर ये गजनी है तो गजनी से घुर जो है वो ज्यादा दूर नहीं है। और घुर के बारे में खास बात मैंने आपको बताई थी कि घुर वाला जो रीजन है समनिद के कंट्रोल में भी नहीं था, वो पूरी तरह समनिद की ट्रिब्यूटरी थी। उसके बाद घुर वाला रीजन जो है वो गजनविड्स की भी ट्रिब्यूटरी थी, पूरी तरह उनके कंट्रोल में नहीं था। दैट मीन्स घुर में जो टर्किक ट्राइब बैठी है ना, वो बहुत ज़्यादा जो है वो उनमें एकता है और बहुत स्ट्रांग है वो, भले उनके पास ज्योग्राफिकल रीजन बहुत छोटा है लेकिन बहुत स्ट्रांग है। और जब गजनविड्स ने रिपीटेड भारत पे आक्रमण किए तो वो किसके सैनिक ले गए होंगे? घुर के सैनिक ले गए होंगे, सेलजुकों के ले गए होंगे, ख्वारिज्मों के सैनिक ले गए होंगे, या अन्य बहुत सारी टर्किक ट्राइब्स उनके सैनिकों को लेकर गए होंगे।
उसमें से घुर जो है वो धीरे धीरे बहुत अमीर हो गए, क्योंकि खुम्स के रूल के मुताबिक जो है वो लूट में से पाँच में से चार हिस्सा सेना को जाता है। तो अगर घुरिड्स की सेना बड़ी है और घुरिड्स के कमांडर अगर ज़्यादा हैं तो ऑब्वियसली उनको हिस्सा भी ज़्यादा जाएगा। तो जैसे जैसे गजनी रिच होता गया वैसे वैसे घुरिड्स भी रिच होता रिच होते गए। पॉइंट ये है। और एक समय ऐसा आया कि महमूद के जाने के बाद मसूद जो है वो बहुत कमज़ोर था और घुरिड्स ने मसूद को रिप्लेस कर दिया। ठीक है, मसूद और उसके फर्दर सक्सेसर्स को। So the rise of power of the Ghurids at Ghur, a small isolated area located in mountain fastness between the Ghaznavid Empire and the Seljuks, was an unusual and unexpected development. ठीक है, अनयूजुअल और अनएक्सपेक्टेड क्यों कहा, और जबकि मैं कह रहा हूं कि वो तो रिच हो गए थे, मैं आपको समझाता हूं क्यों। एक साइड सेलजुक है, है ना, वेस्टर्न एशिया यानी ईरान, पर्शियन गल्फ का ट्रेड, बगदाद वाला एरिया, रेड सी वाला ट्रेड यानी अलेक्जेंड्रिया, डमस्कस, एलेप्पो, पेट्रा, वो वाला जो पूरा ट्रेड रूट है, ये किसके कंट्रोल में? सेलजुक्स ने। सेलजुक्स ने अपनी एनर्जी उसको कंट्रोल करने में लगाई। ठीक है, दूसरी साइड भारत पर आक्रमण करने का काम कौन कर रहे हैं? गजनविड। ठीक है, तो गजनविड्स के पास एम्पायर बड़ा था, और जो घुर है, मैंने बताया ना, गजनविड जो शहर है, घुर जो है छोटा सा रीजन है, माउंटेन वास्टनेस है, वहां पर अंदर जो है वो बहुत कठोर क्षेत्र, ट्राइबल एरिया रहता है वो, लेकिन खतरनाक लड़ाके हैं और उनके पास पैसा इकट्ठा होता गया। जैसे जैसे गजनविड जीतता गया वैसे वैसे ये भी जीतते गए, लेकिन उनके पास उनका कंट्रोल में एरिया बहुत छोटा था, किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि अचानक से वो गजनविड्स को रिप्लेस कर देंगे, बट they did. ठीक है, like Ghaznavids, Ghurids too were unpopular in Khorasan on account of their financial levies and found it difficult to maintain their authority there. अब देखिए, there is something about Ghaznavids in Khorasan. Khorasan का जो एरिया है ज़्यादा फर्टाइल नहीं है, चीज़ें उगती हैं यहाँ पर, कुछ एक, कुछ एक हद तक अनाज जौ वगैरह उग जाता है, कुछ नट्स वगैरह उगते हैं, लेकिन ज़्यादा उपजाऊ नहीं है ना, दिल्ली दोआब वाली बात नहीं है। लेकिन खोरासन के ऊपर जो ट्रांस ऑक्सानिया वाला रीजन है वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ है, दैट मीन्स बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होती है। तो खोरासन के अंदर जो भी ट्राइब डेवलप होगी ना, वो बहुत ज़्यादा कंजूस तरह की ट्राइब्स होंगी। क्यों? क्योंकि प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं है, तो पैसे के मामले में, यानी कि अगर गजनवी ट्राइब अटैक करने जा रही है तो खुम्स के मुताबिक, खुम्स का जो कानून है उसके मुताबिक लूट के हिस्से में से पांच में से चार हिस्से सेना को जाना है। लेकिन गजनविड जो सुल्तान है वो सेना को जो है वो ठीक से जितना भी लूट होती थी उसको ठीक से बंटवारा नहीं करते थे वो। क्यों? क्योंकि वो अपनी गजना कैपिटल को मजबूत रखना चाहते थे। तो करेंसी आपके पास होनी चाहिए अगर आपको ट्रेड को स्ट्रांग रखना है तो, ठीक है, क्योंकि आपके पास उगाने को कुछ नहीं है तो आपको सोना चांदी देना पड़ेगा अगर आपको बदले में सामान लेना है तो। आप बार्टर नहीं कर सकते ना, क्योंकि आपके पास कुछ ज़्यादा उग नहीं रहा है।
तो same goes for Ghaznavis and same goes for Ghurids. उगता कुछ नहीं है, सो जितना भी ये लूट पार मचाते हैं ना, उसमें से बहुत कम अपनी सेना को देते हैं। तो इस ना, इस बारे में ये बदनाम थे पूरे खुरासन में ये दोनों ट्राइब्स, ठीक है, कि ये पैसे को लेकर बहुत ज़्यादा जो है वो हेर फेर करते हैं। क्यों करते हैं, मैंने आपको कारण बताया कि इनको अपने एम्पायर को स्ट्रॉन्ग करना है, ट्रेड करने के लिए, बार्टर करने के लिए इनके पास खुद का ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं है, तो ये को, इनकी कोशिश ये रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा धन हमारे पास जुड़ा रहे, ठीक है। इस वजह से इनके ऊपर कर्जा भी रहता था, दूसरे का कर्जा भी रहता था, ठीक है। तो बहुत समस्याएं थी, फाइनेंशियल लेवाइज थी इनके ऊपर बहुत ज़्यादा, मतलब लाइबिलिटी थी ये बेसिकली खुरासन में। लोग जो हैं वो ट्रेड करना इनके साथ पसंद नहीं करते थे। This and the perpetual conflict with the Seljuks and the Turkish tribes across the Oxus were factor which impelled Ghurids towards India. अब घुरिड्स और गजनवीड की इमेज खराब है पैसे के मामले में, घुरिड्स की भी इमेज इवेंचुअली खराब हो गई क्योंकि जैसी पॉलिटिकल सिचुएशन गजनविड्स की थी उसी को ही सक्सेस किया किसने, घुरिड्स ने, ठीक है। अब एक साइड यहाँ बीच में घुरिड बैठे हैं, इधर है सेलजुक। सेलजुकों के पास ट्रेड की भरमार है क्योंकि Persian Gulf as well as Red Sea वाला पूरा ट्रेड सेलजुक्स के पास आ रहा है, और बाइजेंटीन एम्पायर के साथ ट्रेड कौन कर रहा है, सेलजुक कर रहे हैं। घुरिड्स के ऊपर, घुरिड जो है वो खुरासन वाले एरिया में, खुरासन के ऊपर ट्रांसोक्शेनिया और ट्रांसोक्शेनिया के ऊपर टर्किक ट्राइब्स। तो एक साइड से ट्रांसोक्शेनिया से जो है वो घुरिड ट्रांसोक्शेनिया को कंट्रोल नहीं कर सकते क्योंकि ऊपर टर्किक ट्राइब्स हैं, वो ज़्यादा मजबूत हैं, ज़्यादा मतलब कि गुरिल्ला वॉरफेयर में ज़्यादा सक्षम है। तो एक साइड जो है वो घुरिड्स को लड़ना पड़ता था टर्किक ट्राइब से, एक साइड घुरिड्स को लड़ना पड़ रहा है सेलजुकों से। तो अगर घुरिड्स को कमाना है तो उनको ना ही सेलजुकों से ट्रेड मिल रहा है और ना ही टर्किक ट्राइब से, ठीक है। तो उनको मजबूरन भारत में एंटर करना ही पड़ा। तो ये मजबूरी ना, मजबूरी भी थी उनकी क्योंकि उसके अलावा और कहीं उनके पास मूव करने का चांस भी नहीं था, ठीक है। लेकिन यही सेम मजबूरी गजनविड्स के सामने थी, यही सेम मजबूरी जो पहले जितने भी अरबी रहे हैं उनके आगे भी है, क्योंकि ये सिचुएशन जो भी यहाँ पर आके फंस जाता है ना अफगानिस्तान वाले एरिया में या खुरासान वाले एरिया में, कोई भी शक्ति हो उसके सामने यही समस्या होती है, क्योंकि ऊपर ना ही उसे टर्किक ट्राइब्स मूव करने देते और ना ही वेस्ट एशिया में जो भी शक्ति बैठी होगी वो रिलेटिवली स्ट्रांग रहेगी, ठीक है। जैसे अगर आप भारत में शुरुआती ट्राइबल इतिहास भारत का स्टडी करते हैं तो आपको पता चलेगा कि जितनी भी ट्राइब्स अपर पहाड़ियों में बसी हुई हैं उनको एक्चुअली प्लेन के एरिया से खदेड़ा गया है। तो same goes for this, western Asia वाला जो रीजन है वो रिलेटिवली ज्यादा ट्रेड जो है वो करता है। क्यों? क्योंकि Persian Gulf as well as Red Sea का ट्रेड आता है वहां पे। तो जो वेस्टर्न एशिया में शक्ति होगी वो मजबूत होगी और बाकी सब शक्तियों को या तो वो ऊपर खदेड़ देंगे यानी कि स्टेप्पे की तरफ, या तो वो आ, मतलब कॉकस की तरफ खदेड़ देंगे, या तो उन्हें देखिए यहाँ पर अगर मैप होता है, हाँ मैप है, मैं आपको दिखाता हूँ। जो वेस्टर्न एशिया में जो भी शक्ति मजबूत होगी, या तो वो यहाँ पर कॉकस की तरफ खदेड़ दिया जाएगा उन्हें, ठीक है, या तो उनको ईस्ट एशिया की तरफ खदेड़ दिया जाएगा, यानी इस रीजन में। और इस रीजन में जब भी कोई शक्ति आकर फंसती है तो वो भारत के साथ ट्रेड नहीं कर सकती, भारत को जीत भी नहीं सकती, क्योंकि यहाँ पर गुजर प्रतिहार राजपूत स्टेट्स बैठी है। जब तक वो मजबूत है तब तक वो ऊपर सेंट्रल एशिया में ट्रेड नहीं कर सकते या लूट मार नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर टर्किक ट्राइब बैठी हैं, टर्किक ट्राइब्स बैठी हैं, वो बहुत ज़्यादा मजबूत है, बहुत ज़्यादा लड़ाकू हैं, उनसे जीतना मुश्किल हो जाता है। सो जो भी इस रीजन में फंसता है ना, खुरासान वाले एरिया में, उसकी हालत जो है वो टाइट हो। उसके पास अंतिम चारा यही बचता है कि वो किसी ना किसी तरह भारत, ये सिंध मुल्तान वाला जो एरिया है, इसमें लूटपाट मचाए। जब तक गुजर प्रतिहार मजबूत थे तब तक कोई यहाँ से भी अंदर एंटर नहीं कर सकता था। लेकिन with the rise of Ghurids and with the downfall of, मतलब as a result of the downfall of Gurjar Pratihara, जो राजपूत स्टेट्स बने वो आपस में लड़ रहे थे। तो ये घुरिड्स के लिए बिल्कुल ऑप्टिमम पोजीशन थी कि अब वो दिल्ली दोआब के एरिया को कैप्चर करें। और एक बार उन्होंने दिल्ली दोआब कैप्चर किया तो फिर उनको मुड़कर वेस्टर्न एशिया में जाने की जरूरत नहीं पड़ी। क्यों? क्योंकि वेस्टर्न एशिया में ट्रेड कहां से आ रहा है? ठीक है, ये रेड सी का ट्रेड, ये पर्शियन गल्फ का ट्रेड, ये आ तो इंडिया से ही रहा है, या साउथ ईस्ट एशिया से भी आ रहा है तो इंडिया के कोस्ट से ही आ रहा है। ठीक है, तो जिसके पास दिल्ली दोआब है वो गुजरात को कंट्रोल करे, वो बंगाल को कंट्रोल करे, वो अब यहां से बैठे बैठे पूरे ट्रेड को मैनिपुलेट कर सकता है। तो एक समय था जब सेलजुकों ने गजनविड्स और एज वेल एज घुरिड्स को परेशान कर रखा था, उनको ट्रेड नहीं करने दे रहे थे। लेकिन घुरिड्स और फिर सक्सेसिव जितने भी टर्किक और मंगोल ट्राइब्स ने जब भारत के ट्रेड को अपने कंट्रोल में कर लिया तो वो फिर वो पूरा रीजन रिच हो गया। ठीक है, भारतीय तो ऑलरेडी रिच थे, जो भी भारत में ट्रेड कर रहा है वो रिच है। टर्की आए, टर्किक आए तो वो रिच हो गए, मंगोल आए तो वो रिच हो गए, मुगल्स आए तो वो रिच हो गए। तो ये रिचनेस है भारत के ट्रेड की। और भारत के ट्रेड में कोई एंटर नहीं कर पा रहा था जब तक गुजर प्रतिहार स्ट्रांग थे, मतलब अर्ली medieval history में। गुजर प्रतिहारों के जाने के बाद घुरिड्स को जो है फिर वो मौका मिला कि वो भारत में एंटर करे। ठीक है, I hope आपको ये पूरा फंडा क्लियर होगा। और ये मैप है, देखिए इस मैप में आपको क्लियर नजर आ रहा है कि ये है गजनविड्स, ये है आपके सेलजुक डेवलप हुए हैं। ठीक है, ये आपका ख्वारिज्म वाला क्षेत्र है, यहां से फिर सेलजुकों को ख्वारिज्म रिप्लेस करेंगे। लेकिन अभी सेलजुक्स की देखो आप, पूरा red gulf, red not red gulf, Persian gulf वाला रीजन जो है वो सेलजुक्स ने अपने कंट्रोल में लिया। रेड सी वाले ट्रेड को सेलजुक जो है वो धीरे धीरे इस तरह सेलजुक दोनों साइड से कोस्ट टू कोस्ट कंट्रोल कर लेंगे और रेड सी वाला ट्रेड भी सेलजुक्स के कंट्रोल में आ जाएगा। और इधर देखिए कॉन्स्टेंटिनोपल तक पूरा ट्रेड जो है वो सेलजुक्स ने अपने कंट्रोल में लिया है। तो अभी वेस्टर्न एशिया में जो डोमिनेंट फोर्स है वो है सेलजुक्स। लेकिन दूसरी साइड इंडिया से लगने वाला जो खुरासान वाला जो एरिया है, यहाँ पर गजनविड सुल्तनत है।
लेकिन 1186 में घुरिड, यहाँ पर अगर मान लीजिए इधर अगर गजनी शहर है, ठीक है, इधर काबुल के नीचे गजनी शहर है, तो इधर घुरिड है। सो घुरिड्स जो हैं फिर वो गजनविड्स को हराएँगे या हटा देंगे शक्ति से, और फिर ये पूरा रीजन घुरिड्स के कंट्रोल में आएगा। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि सेल ना इस साइड आप से, ना इस साइड घुरिड्स को सेलजुक ट्रेड करने दे रहे, ना ऊपर टर्किक ट्राइब्स जो है वो लूट मचाने दे रही ट्रांसोक्शानिया के एरिया में, तो मजबूरन उनको अब भारत में ही एंटर करना पड़ेगा। तो केवल पंजाब तक का एरिया, हिम्मत नहीं है उनकी कि दिल्ली दोआब पर आक्रमण करें, लेकिन गौरी जो है वो हिम्मत करके दिल्ली दोआब पर आक्रमण करता है 1192 में, और बहुत भयानक हार उसको मिलती है पृथ्वीराज के हाथों। ठीक है, आइए देखते हैं। सो, ये है घुरिड्स का मैप, ये है घुरिड्स का एक्सपेंशन। सो, आपको यहाँ पर नजर आएगा the first Ghurid emirate in Firuzkuh. So ये जो रीजन है, ये इतना जो रीजन है ये छीना है किससे, ये वाला रीजन, ठीक है, जितना आपको नजर आ रहा है, ये सबसे पहले गजनविड से घुरिड्स ने लिया है। उसके बाद ये फिर फर्दर जितनी भी है ना ये एक्सपेंशंस हैं, ठीक है, धीरे धीरे जो है वो देखिए भारत में वाराणसी तक एक्सपेंड किया घुरिड्स ने, लूट मचाई, और फिर मोहम्मद गौरी के बाद जो दिल्ली सल्तनत या जो मतलब स्लेव्स थे गौरी के, उन्होंने जो है वो बंगाल तक के एरिया को कंट्रोल में किया। ठीक है, तो ये हम इवेंचुअल सक्सेस इस मैप को जो है वो अभी ध्यान में रखिएगा, इसी मैप को आगे मैं आपको धीरे धीरे एक्सप्लेन करूँगा पूरा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। In 1163 Ghiyasuddin Muhammad assumed the throne of Ghurid. देखिए 1163 में घुरिड का थ्रोन जो है वो ग्यासुद्दीन मोहम्मद ने लिया, लेकिन आप बात ध्यान देंगे कि 1186 में जाकर गजनविड्स को रिप्लेस किया घुरिड्स ने। ठीक है, Recalling a Turkish tribal tradition, he appointed his younger brother Muhammad Ghori Muhammad, real name Muizuddin, ruler of Ghazna. देखिए अब 1163 से घुरिड से स्टोरी शुरू होती है, घुरिड से स्टोरी शुरू होती है, और घुरिड में कौन है सबसे पहले? ग्यासुद्दीन मोहम्मद। ये वो दो भाई हैं, ग्यासुद्दीन और मोहम्मद, सॉरी ग्यासुद्दीन मोहम्मद और मोहम्मद गौरी। ठीक है, ग्यासुद्दीन मोहम्मद निपटेगा सेलजुकों से और ख्वारिज्मों से, और मोहम्मद गौरी निपटेगा राजपूतों से। ठीक है, इन दोनों ने आपस में काम बांट लिया। सो ग्यासुद्दीन ने अपने पास रखा घुरिड शहर और मोहम्मद गौरी को दिया गया गजनी रूल करने के लिए। सो गजनी का गवर्नर बना के किसको बिठाया? मोहम्मद गौरी को। ठीक है, This unique partnership enabled one brother, Muhammad Ghori, to engage all his energies for the conquest of India and elder brother Ghiyasuddin to concentrate on Central and West Asian problem. Central Asia में ख्वारिज्म और फिर उसके ऊपर टर्किक ट्राइब्स, वेस्ट एशिया में सेलजुक्स। तो सेलजुकों से और ख्वारिज्मों से लड़ रहा है ग्यासुद्दीन और दूसरी साइड लड़ रहा है भारतीयों से मोहम्मद गौरी। ठीक है, next, Muhammad Ghori's first invasion in Indian, uh, in India's Indian subcontinent started with conquering of Multan and Uch. तो देखिएगा सबसे पहले किसको जीतेगा, ये है घुर। ठीक है, मैप दिख रहा है आपको, मैप में ध्यान से देखिए, ये गजनी है और ये घुर है, मैंने आपको पहले ही दिखाया, ठीक है। ये ऊपर काबुल है, इस रीजन को बोलते हैं जबुलिस्तान। सो जबुलिस्तान से शुरू हुआ, गजनी जो है वो घुर से शुरू हुआ, घुर के बाद गजनी दिया गया किसको? मोहम्मद गौरी को। और घुर पे बैठे बैठे गयासुद्दीन ने कोशिश करी कि ऊपर ख्वारिज्मों से लड़े और इस साइड जो है वो सेलजुकों से, ठीक है। और गजनी को, गजनी में बैठे बैठे मोहम्मद गौरी को यह जिम्मेदारी दी गई कि तुम अब भारत पर आक्रमण करो। तो काबुल के एरिया में या अगर आप गजनी में बैठे हैं तो भारत जाने के कितने रास्ते हैं? तीन दर्रे हैं मुख्य, खैबर, गोमल और बोलन, ठीक है। अगर आप काबुल के रास्ते खैबर को पार करते हैं तो आप आते हैं पेशावर, लाहौर। अगर आप गजनी के रास्ते बोलन को पार करते हैं तो आप आते हैं मुल्तान। और आप अगर गजनी से कंधार जाते हैं और फिर कंधार के रास्ते बोलन को पार करते हैं तो आप पहुंचते हैं मंसूरा, ठीक है। तो ये तीन दर्रे, मतलब बाकी भी बहुत सारे हैं छोटे बड़े दर्रे, लेकिन बड़ी सेनाएं ले जाने लायक है ना, सेना मतलब तीस चालीस हजार आदमियों को ले जाने लायक जो जगह है वो इन तीन दर्रों में है, ठीक है, इफेक्टिवली। बाकी दर्रों से भी जा सकते हैं इतने लोग, लेकिन समय लग जाएगा ना, ठीक है। तो ये खैबर, बोलन और गोमल तीन दर्रे आपको याद रखने हैं। और तीनों दर्रों से कहाँ पहुंचा जाता है? काबुल से खैबर के रास्ते पेशावर, लाहौर, गजनी से गोमल के रास्ते मुल्तान और कंधार के बाद बोलन के रास्ते मंसूरा, ठीक है। ये तीन मुख्य दर्रे और ये तीन मुख्य दर्रों के बाद डेस्टिनेशंस। तो उसने मुल्तान पर आक्रमण किया, लाहौर पर नहीं कर सकता था। क्यों? क्योंकि लाहौर ऑलरेडी, क्योंकि लाहौर जो है वो कंट्रोल में है, ठीक है, गजनविड्स के कंट्रोल में था। लेकिन गजनविड्स की शक्ति जाने के बाद हिंदू शाहियों ने अपने आप को आज़ाद कर दिया होगा। हिंदू शाही जो है वो ज़्यादा खतरनाक है। सबसे पहले सेंस बनती है मुल्तान को कंट्रोल करने की। क्यों? क्योंकि फिर मुल्तान के रास्ते आप पूरे सिंध को कंट्रोल कर सकते हैं और ये सिंध वाला जो ट्रेड है ये हाथ में आ जाएगा, ठीक है। अगर आप लाहौर को कैप्चर करने उलझ जाएंगे तो आप ज़मीनी वॉरफेयर में उलझ जाएंगे, कमाई कब करेंगे, है ना। कमाई हो रही है कोस्ट लाइन से, तो कोस्ट लाइन चाहिए तो मुल्तान पर आक्रमण करना सेंस बनता है। तो मुल्तान और फिर उसके नीचे ऊश वाला जो पूरा एरिया है इसको कंट्रोल करा पहले गौरी ने, ठीक है। 1175 तक मुल्तान और ऊच वाला एरिया जो है वो गौरी ने अपने कंट्रोल में लिया। In 1178 he attempted to penetrate Gujarat by marching past Rajputana desert but failed heavily. अब ये देखिए बहुत बड़ी मूर्खता उसने करी। ये राजपूताना का डेजर्ट है इधर, ठीक है। इस राजपूताना के डेजर्ट को क्रॉस करने की कोशिश करके गुजरात जाना है, क्योंकि गुजरात में सोमनाथ मंदिर है और ट्रेडिंग पॉइंट्स और बहुत सारी कमाई हो सकती है वहां से, ठीक है। लेकिन गलती ये कर दी कि राजस्थान के रेगिस्तानों से गुजरने लगा। पहले तो मिट्टी के रेगिस्तान है, ठीक है, रेत के रेगिस्तान, और फिर उसके बाद नमक का। सेना लेकर गया और बहुत, मतलब बहुत बड़ी संख्या में उसकी सेना जो है वो रास्ते में खत्म हो गई। और जब तक वो पहुंचा सामने डिफेंस तैयार था और लड़ने की वो स्थिति में नहीं था, उसको वापस आना पड़ा, ठीक है।
सो 1178 का जो उसका एक्सपीडिशन है वो फेल हुआ। आगे मैं आपको बैटल भी बताऊंगा, एक बैटल भी हुई थी यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा बैटल ऑफ क्यादरा, ठीक है, ये रही वो battle, battle of Kyadra. The Rajputana Chalukyas यानी कि सोलंकी, गुजरात जा रहा था वो, गुजरात में कौन बैठे हैं, सोलंकी या Chalukya Rajput. Ruled north Gujarat and south Rajasthan with Anhilwara modern Patan district in Gujarat as their capital. So देखिए गुजरात एंटर कर रहा है और ये इतने एरिया में जो है वो कौन बैठे हैं यहाँ पर, सोलंकी। और इस मंसूरा तक उसने कैप्चर किया और यहां से वो अंदर एंटर करना चाह रहा है, लेकिन जब वो रेगिस्तान पार करता है तो उसकी सेना जो है वो, वो तैयार नहीं होकर आता। उनकी सेना कैसी है, उनकी सेना आए हैं, वो लोग आए हैं कहां से, गजनी गोरी वाले क्षेत्र से, और ये बहुत ठंडा एरिया है, रिलेटिवली ठंडा है, ठीक है, पहाड़ी क्षेत्र है। या जितनी भी वो टर्किक ट्राइब्स लेकर आया होगा, अगर वो काराखितन खानेट से अगर उसने अगर लड़ाकू लाया भी होगा तो वो ठंडा एरिया है, उनको आदत है ज़्यादा से ज़्यादा 25 नहीं तो 30 डिग्री टेम्परेचर की। लेकिन जब यहाँ पर 40 डिग्री टेम्परेचर की राजस्थान की गर्मी ने हिट किया उन्हें, भारी भरकम, भले ही बख्तर उन्होंने भारी भरकम ना पहने हो लेकिन बख्तर तो पहने हैं। उनके घोड़े, उनकी सेनाएं पानी लेकर नहीं चले होंगे। बीच में उनको लगा कि जैसे, जैसे ये, अ, पूरा अफगानिस्तान के एरिया में जगह जगह पर बीच में ओएसिस आ जाते हैं, इस तरह का कोई ओएसिस राजस्थान में नहीं था, या होगा भी तो वहां के लोकल लोगों को पता है कि कहां पर है ओएसिस। तो उसकी सेना भूख, प्यास, गर्मी से धीरे धीरे जो है वो कमजोर होती गई और सेना जो है वो जब चालुक्यों से वो मिले तो उनकी सेना बिल्कुल एग्जॉस्टेड थी और चालुक्यों ने बहुत आसानी से उन्हें हरा दिया, ठीक है। तो 1178 का मोहम्मद घुर का जो पूरा एक्सपीडिशन है गुजरात को जीतने का वो विफल रहा। अब यहाँ पर ना मोहम्मद घुर ना मतलब बहुत उससे आया था उम्मीद से, क्योंकि गजनी ने सोमनाथ को जो जीता था ना, तो सोमनाथ को जीतने के लिए उसको जो है वो राजस्थ-, उसने ये रेगिस्तान पार नहीं किया था, वो घूम के गया था। सम-, स्मार्ट था वो, उसको पता था कि रेगिस्तान से जाऊंगा तो लुट जाऊंगा। वो वापस आया था इस एरिया से, लेकिन वो अटैक नहीं किया था उसने इस एरिया से। गुर को लगा कि अगर गजनी वापस आ सकता है तो हम सेना को लेकर जा भी सकते हैं, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि गजनी ने यहाँ से लोगों से पूछ लिया था कि वापस कहाँ कहाँ से जाना है, किस किस ओएसिस से रुकते हुए जाना है, कहाँ कहाँ पर पानी मिल जाएगा। गुर को ये सारी बातें नहीं पता थी, थोड़ा बहुत पता भी था लेकिन लार्ज स्केल पे प्रिपेयर्ड नहीं था सेना के लेवल पर। पानी वो लेकर भी गए थे, लेकिन जो पैदल चलने वाले सैनिक होते हैं बेचारे, उन तक पानी पहुंचता नहीं है और सेना की स्ट्रेंथ जो है वो वही लोग होते हैं, ठीक है। और इवेंचुअली सेना हो गई कमजोर और सोलंकियों ने बहुत आसानी से हरा दिया, ठीक है।
In 1178 Muhammad Ghori attacked the region, सेना लेकर गया, अटैक भी किया। अकॉर्डिंग टू हिस्टोरियंस इधर मूलराज सेकंड और his brother Bhima second was the king at that time. ठीक है, अब यहाँ पर इतिहासकारों में मतभेद है कि उस समय सोलंकी शासक कौन था। ज्यादातर शासक मान-, मानते हैं या ज्यादातर हिस्टोरियंस मानते हैं कि Mulraj second was the Solanki राजा। ठीक है, तो अगर आप कभी भी बैटल ऑफ क्यारदा को सर्च करेंगे तो नाम आपका किस शासक का नाम जुड़ेगा, मूलराज सेकंड का। लेकिन यहाँ पर हमें कहीं ना कहीं भीमा सेकंड का नाम भी मिलता है इस पूरी रेड के साथ। ठीक है, in this battle Chalukya forces defeated the Ghurid invaders led by Muhammad Ghori. ठीक है, तो रिजल्ट क्या निकला बैटल ऑफ क्यारदा का? Muhammad Ghori got defeated by Solanki leaders, right? The Chalukya forces included the armies of feudatory such as Nadula Chauhan ruler Kalhandeva, the Jalore Chauhan ruler Kirtipal and the Arbuda Parmar ruler Dharvashra. ठीक है, धरवर्षा। तो यहां पर आपको ध्यान देना है कि अकेले सोलंकी नहीं लड़े। तो कई बार यह पॉइंट आता है कि राजपूतों ने जब यूनाइटेड डिफेंस दिया या यूनाइटेड जब डिफेंस या ऑफेंस किया तो कभी भी बाहरी शक्ति जो है वो नहीं जीत सकी। लेकिन जब किसी एक या एक दो शासक, राजपूत शासकों ने मिलकर डिफेंस किया तो वो हार गए। तो क्या राजपूतों की हार का कारण उनकी डिसयून-, उनकी डिसयूनिटी को ठहराया जा सकता है? तो आज हम कॉजेज ऑफ राजपूत डिफीट भी समझेंगे कि राजपूत जो है वो आखिर तुर्कियों से हार क्यों गए, जबकि तुर्कियों की सेना से ज्यादा बड़ी थी राजपूतों की सेना, तुर्कियों की सेना से ज्यादा वेल इक्विप्ड थी, वेल ट्रेंड थी, क्योंकि तुर्की जो है वो अपने साथ ट्राइबल लोगों को बुलाते थे कि आ जाओ, अगर जीत गए तो खुम्स के मुताबिक तुम्हें इनाम मिल जाएगा और अगर हार गए तो जन्नत मिल जाएगा। तो प्रोफेशनल ट्रेंड लड़ाके नहीं होते थे, लेकिन राजपूत सेनाओं में प्रोफेशनल ट्रेंड लड़ाके होते थे। तो ऐसा क्या था कि फिर भी ब-, मतलब सेना भी बड़ी है, सेना वेल इक्विप्ड भी है, हाथी वगैरह भी है, बट स्टिल जो है वो टर्किक सेनाएं जीत गई। तो इनके कारण मैं आपको आज सेशन के अंत में समझाऊंगा, ठीक है। लेकिन जो ये बैटल है क्यारदा की, क्यादरा की, इस क्यादरा की बैटल में केवल सोलंकी शासक नहीं थे, उसके अलावा चाहमना रूलर्स और परमार रूलर्स ने भी मदद की, ठीक है। चाहमना कौन? जो चौहान है, मतलब चाहमना जो क्लैन है वो बेसिकली चौहान क्लैन है, ठीक है। कहाँ के चाहमना? नडूला के, नडूला जो कि प्रेजेंट डे नडोल राजस्थान। उसके अलावा, अ, चाहमना रूलर कीर्तिपाल, ठीक है, जालोर, प्रेजेंट डे जालोर से चाहमना रूलर कीर्तिपाल। और अरबूड़ा परमार, अरबूड़ा एरिया कौन सा है आपका? ये मालवा वाला रीजन में, ठीक है, Arbuda Parmar ruler Dharvarsha. Meanwhile, in North India, the Chauhans were trying to expand towards Gujarat and also towards the Delhi and Mathura. अब देखिए, ये है नेक्स्ट पॉइंट, ये है डिसयूनिटी।
एक जगह जहां पर सोलंकियों की मदद कर रही है चाहमना ट्राइब्स, दूसरी जगह अजमेर और दिल्ली के जो चौहान हैं, मतलब अजमेर के जो चौहान हैं वो चाहते हैं कि गुजरात, दिल्ली, मालवा, बुंदेलखंड सबको कंट्रोल कर लूं। ठीक है, ये मैप देखिए, जो अजमेर के चौहान हैं, इधर जो बैठे हैं अजमेर के चौहान, ठीक है, बाकी चाहमना ट्राइब्स जो हैं वो थ्रू आउट राजस्थान में बटी हुई हैं, जो कि सोलंकियों की मदद करी उन्होंने। लेकिन जो अजमेर के चौहान हैं वो, वो सोच रहे हैं कि दिल्ली को भी कंट्रोल कर लें और गुजरात को भी। सेंस बनता है क्योंकि दिल्ली में बैठ के वो गुजरात को और मतलब north west frontier as well as, अगर आप दिल्ली में बैठते हैं तो आप Gujarat as well as north west frontier के ट्रेड को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं है तो आपके पास, तो एटलीस्ट आप इन दो ट्रेड्स को तो कंट्रोल कर ही सकते हैं। तो यही जो है वो चौहान रूलर्स की इच्छा थी कि मालवा वगैरह भी कंट्रोल कर लेंगे तो इधर से कोई अटैक भी नहीं करेगा, ठीक है, इतना रीजन अपना हो जाएगा, यही चौहान शासक चाहते थे। लेकिन समस्या ये थी कि बाकियों को तो प्रॉब्लम थी ना, क्यों? क्योंकि अभी बाहर से इन्वेजन हो रहा है इंडिया में, और ये सभी राजपूत शासक जो है वो आपस में लड़ने में लगे हुए हैं। खासतौर पे जो चौहान है वो च-, वो सोच रहे हैं कि हम ही एक्सपेंड कर दें सबसे ज़्यादा, और सोलंकियों का ये बात पसंद नहीं आई क्योंकि चौहान जो है वो धीरे धीरे सोलंकियों पर प्रेशर डाल रहे हैं। सोलंकियों के लिए गुजरात इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहीं से सारा ट्रेड हो रहा है, समझ रहे हैं ना, पॉलिटिकल इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। अजमेर गुजरात पर प्रेशर डाल रहा है कि तुम हमारे कंट्रोल में आ जाओ, गुजरात अजमेर के कंट्रोल में नहीं जाना चाहता, क्यों? क्योंकि गुजरात सेल्फ सफिशिएंट है, ट्रेड बहुत है उसके पास, ठीक है, और बाहर से आक्रमण होने वाला है और इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, तो कैसे यूनाइटेड डिफेंस जो है वो सामने रखा जा सकता है, ये एक बहुत बड़ी समस्या थी। और वो हुआ भी, क्योंकि जब गुजरात पर आक्रमण किया तो गुजरात के आसपास मालवा, जालोर वाले एरिया से तो सोलंकियों को सपोर्ट मिल गया, लेकिन जब दिल्ली पर आक्रमण हुआ तो दिल्ली की मदद सोलंकियों ने नहीं करी। क्यों? क्योंकि दिल्ली तो सोच ही रहा था कि सोलंकी को धरें। तो ये जो आपस में राजपूतों की जो राइवलरीज है, ये एक बहुत बड़ा न्योता था घुरिडों के लिए, घुरिड्स के लिए, कि वो आए और दिल्ली को अपने कंट्रोल में कर लें, ठीक है। So meanwhile in North India, Chauhans were trying to expand towards Gujarat and also towards Delhi and Mathura. As such, they had to bear the brunt of the plundering raids Muhammad Mahmud Ghaznavi's successors. ठीक है, अब देखिए, अगर वो दिल्ली कंट्रोल में करते हैं तो महमूद के जो सक्सेसर्स हैं वो तो लूट ही रहे हैं ना, पंजाब तक तो आ ही गए हैं वो, तबर हिंद, तबर हिंद तक का एरिया उन्होंने कंट्रोल में कर लिया है, ठीक है, या तबर हिंद कंटेस्ट में है, तो मुल्तान और पंजाब वाला एरिया वो जीत लिया, तो बहुत आसानी से वो मथुरा तक लूट मचाते रहते हैं। तो तोमरों को हटाकर अगर चौहान मथ-, दिल्ली में बैठते हैं तो अब ऊपर से आने वाला जितना भी इन्वेजन है वो चौहानों को सहना पड़ेगा, ठीक है। तो उस इन्वेजन से सोलंकी अपने आप को दूर रखना चाहते हैं, क्योंकि सोलंकियों पर एक बार इन्वेजन हुआ था चालुक्यों पर, और गजनी जो है वो बहुत धन संपत्ति उनकी लूट के ले गया और बहुत ज़्यादा स्लॉटर हुआ, बहुत उनके लोगों को मारा भी गया, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आता है बैटल ऑफ तराइन। सो ये पहली चीज आपको समझ आई, पहली है बैटल ऑफ क्यारदा, जिसमें सोलंकियों ने जो आस पड़ोस की Chauhan as well as Parmar tribes हैं, परमार क्लैंस हैं, उनके साथ जुड़कर यानी कि एक यूनाइटेड राजपूत फ्रंट जो है वो, अ, प्रोड्यूस करके घुरिड्स को रिपेल कर दिया। लेकिन बैटल ऑफ तराइन में नहीं हो सका। पहली बैटल ऑफ तराइन में तो यूनाइटेड फ्रंट आया, लेकिन दूसरी में नहीं आया। ठीक है, देखिएगा, after consolidating his position in Sindh and Punjab in 1191, Muhammad Ghori attacked and captured the fortress of Tabar Hind, which was strategically important for defence of Delhi. अब देखिए, ये मैप मैं आपको फिर दिखाता हूं, इसी मैप के जरिए पूरी कहानी एक्सप्लेन कर दूंगा आज मैं आपको। सो, पहले मुल्तान के क्षेत्र से, मंसूरा के क्षेत्र से आक्रमण करने की कोशिश करी कि गुजरात को जीतते हैं, पहले गुजरात को लूटते हैं। एक्चुअली घोरी क्या सोच रहा था कि गुजरात के रास्ते पर धीरे धीरे दिल्ली को कैप्चर करूंगा, एक साइड इधर से प्रेशर डालूंगा, दूसरा इधर से प्रेशर डालूंगा, दोनों साइड से प्रेशर होगा और दिल्ली कब्जे में आ जाएगी। तो वो ओवर स्मार्टली खेलने की कोशिश करता था, लेकिन उसे यह नहीं पता था कि राजपूत जो है वो यूनाइटेड फ्रंट भी देते हैं। उसने मिस, मिसजज कर लिया, उसने मिसजज कर लिया कि राजपूत यूनाइटेड फ्रंट नहीं लाएंगे, लेकिन गुजरात वाले एरिया में राजपूतों ने यूनाइटेड फ्रंट दे दिया। अब दूसरी साइड उसने अब लाहौर वाला एरिया कैप्चर किया और लाहौर से दिल्ली के बीच में तबर हिंद, जो कि प्रेजेंट डे भटिंडा है, भटिंडा वाला जो एरिया है वहां पर बहुत इंपॉर्टेंट फोर्ट्रेस है। तबर हिंद का हो गया, अंबाला के किले हो गए, तो ये जो बीच में छोटे-छोटे रीजन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट आज भी प्रेजेंट है। देखें ना, जलंधर में कैंट है, अंबाला में कैंट है, लुधियाना में कैंट है। तो ये जो कैंटोनमेंट रीजन अंग्रेजों ने भी एस्टेब्लिश किया और फिर भारतीय सरकार ने भी इनको कैरिड आउट रखा है, ये स्ट्रेटेजिक पोजीशंस हैं, क्योंकि यहाँ से सेना को मूव भी कराया जा सकता है, एयरफोर्स को मूव भी कराया जा सकता है, और ये एक इंपॉर्टेंट डिफेंस लाइन की तरह भी काम करती है। ठीक है, सो तबर हिंद वाज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जिसके पास तबर हिंद है, जिसके कंट्रोल में, वो दिल्ली को डिफेंड भी कर सकता है या दिल्ली पर अटैक भी कर सकता है। सो अगर गजनी के, अगर गौरी के कंट्रोल में तबर हिंद है यानी भटिंडा है, तो वो बहुत आसानी से, देख रहे हैं भटिंडा की पोजीशन ऐसी है कि पहाड़ी राजाओं पर भी आक्रमण कर सकता है और दिल्ली पर भी आक्रमण कर सकता है, या वो राजस्थान की तरफ भी मूव कर सकता है, एक ऐसी पोजीशन पे है भटिंडा। या वो पंजाब में, फिर वो सिंध मुल्तान में भी आ सकता है। ठीक है, इधर से सिंध मुल्तान में भी आ सकता है, नीचे राजस्थान में भी एंटर कर सकता है, दिल्ली में भी, ऊपर पहाड़ी राजाओं पर भी, सब पर प्रेशर है। इसलिए तबर हिंद की ये स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है। अब पृथ्वीराज को ये बात पता थी कि तबर हिंद तक अगर वो आ गया तो बहुत आसानी से दिल्ली का घेरा डल जाएगा। ठीक है, और अगर वो दिल्ली तक आ गया तो फिर तो फिर अजमेर और मथुरा फिर वही है, फिर उसके बाद कोई भी नहीं रोक सकेगा। जैसे गजनी को कोई नहीं रोक सका था, घोरी को भी नहीं रोक पाएगा। सो दैट मीन्स तबर हिंद के क्षेत्र में बहुत इंपॉर्टेंट है घोरी को रोकना, और सारा डिस्प्यूट है। घोरी ने कहा कि तबर हिंद मेरा है, और पृथ्वीराज ने कहा कि तुम पंजाब मुल्तान के एरिया में जो करना है करो ना, तबर हिंद को छोड़ो, तबर हिंद हमारे लिए स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है। ठीक है, this was the conflict between Muhammad Ghori and Prithviraj.
ठीक है। Realizing its importance and without giving the Turks time to consolidate, Prithviraj immediately marched towards Tabar Hind. ठीक है, पृथ्वीराज ने सेना जो है वो अब तबर हिंद की किलेबंदी भी नहीं करी थी, तबर हिंद में पूरी तरह सेना भी अपनी तैनात नहीं करी थी, पूरा एडमिनिस्ट्रेशन भी नहीं एस्टेब्लिश किया था किसने, घुरिड्स ने। पृथ्वीराज ने सेना मूव कर दी तबर हिंद की तरफ। ठीक है, और देखिए अगर ये अमृतसर है, ठीक है, और अमृतसर के बाद जालंधर, लुधियाना, अंबाला, पानीपत, दिल्ली। ठीक है, तो यहाँ पर जालंधर और लुधियाना, मतलब ये आ गया जालंधर, लुधियाना, ये अंबाला, लुधियाना और अंबाला के इधर जो है वो यहाँ पर आपको तबर हिंद या भटिंडा नजर आएगा। ठीक है, और अंबाला के बाद इधर है तरायन। तरायन कहाँ है? Tarain is present day Taraori village, जो कि करनाल डिस्ट्रिक्ट और कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट के बीच में पड़ती है हरियाणा में। ठीक है, तो तबर हिंद को कंट्रोल में किया किसने? लाहौर से, अगर अमृतसर के बाद लाहौर है ना, तो लाहौर के बाद तबर हिंद को कंट्रोल किया किसने? गौरी ने। और दिल्ली से पृथ्वीराज ने अपनी सेनाएं मूव करी, तराइन में लगाई, और मतलब ये बात फिक्स हो गई कि तराइन में जो है वो सेनाएं आमने सामने आएंगी। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, in the battle Prithviraj attained a complete victory. So पहली 1191 की जो पहली तराइन की बैटल है, पृथ्वीराज की कंप्लीट विक्ट्री थी। क्यों? पृथ्वीराज अपने साथ जो है वो अपने आसपास के अजमेर, अ, मतलब और कन्नौज के, मथुरा के और राजस्थान के अन्य जो है वो राजपूत राजाओं को अपने साथ जोड़ने के लिए तैयार हो सका और उन सबको लीड किया उसने, यानी एक यूनाइटेड राजपूत फ्रंट प्रोड्यूस किया उसने। ठीक है, भले ही वो कितने मर्जी बटे हुए हों, लेकिन स्टिल उसने एटलीस्ट 1191 में एक यूनाइटेड राजपूत फ्रंट प्रोड्यूस करने की, प्रोड्यूस कर सका वो सक्सेसफुली। ठीक है, Muhammad Ghori been saved according to the contemporary account by a Khalji horseman who carried the wounded sultan to safety. Battlefield में सुल्तानों ने कभी भी राजपूतों को इतने बड़े लेवल पर और इतने बड़े मैदान में फेस नहीं किया था। ठीक है, राजपूत फोर्सेस जिनकी डिसिप्लिन्ड सेनाएं, बहुत सारे आर्मर्ड हाथी, आर्मर्ड घोड़े, ठीक है, बहादुर सैनिक मरने के लिए तैयार, क्योंकि इस साइड राजपूतों के ट्रेंड सैनिक है और दूसरी साइड जो है वो टर्किक ट्राइबल पीपल है। ठीक है, तो राजपूतों की ट्रेंड सेनाओं के आगे टर्किक ट्राइबल पीपल भले ही उनके घोड़े कितने भी मजबूत हों, कितने भी स्ट्रांग हों, कितने भी तेज हों, लेकिन राजपूतों की सेना के आगे वो नहीं ठहर सके। तो तराइन की पहली लड़ाई जिसमें आमना सामना किया राजपूतों का गौरी ने, राजपूतों से वो आमने सामने में नहीं जीत सका, कोई भी नहीं जीत सकता प्रेजेंट डे में या उस समय कंटेम्प्रेरी में। अगर राजपूतों से कोई भी सेना आमने सामने आएगी ना, तो खुले मैदान में पिच बैटल में तो आप राजपूतों से जीत नहीं सकते, क्योंकि राजपूतों का कोड था कि मर जाना है लेकिन पीछे नहीं हटना है ना। तो ये कोड जो है वो मोस्ट ऑफ द पार्ट जो राजपूत सेना है वो फॉलो करती थी, और अपने लीडर के लिए जान देना उनके लिए स्पोर्ट था, मतलब जो युद्ध है, war war was their sport.
तो आमने सामने की बैटल में मोहम्मद गौरी से मोहम्मद गौरी पृथ्वीराज या राजपूत सेनाओं से नहीं जीत सका। 1191 की सेना में गौरी की हार हुई। इतनी इतनी हार हुई कि मोहम्मद गौरी घायल हो गया। मोहम्मद गौरी नीचे घायल पड़ा था और एक खलजी खलजी एक और ट्राइब है उसी रीजन की, खलजी एक किसी ट्राइबल हॉर्समैन ने गौरी को अपने घोड़े पर बिठाया और युद्ध स्थल से बाहर ले गया। अब हारने के बाद की जो सिचुएशन होती है ना, आप जब एक बार डिफीट हो जाती है आपकी, उसके बाद अपने हार को कैसे हैंडल किया और फिर अपने आप को वापस कैसे उठाया ना, वो डिफाइन करती है आपकी सक्सेस को। अगर आप एक बार हार गए, मान लीजिए अगर आप यूपीएससी का exam दे रहे हैं, आप बहुत बुरी तरह से जो है वो आपको पटक के मारा यूपीएससी ने, ठीक है, आपको कह लीजिए आपकी औकात दिखा देगी तुम लायक ही नहीं हो एडमिनिस्ट्रेटर बनने के। इसके बाद आप फिर एक साल तैयारी करते हैं या अपने आपको जो है वो एक्सेप्ट कर लेते हैं कि मैं लायक नहीं हूँ, या फॉर that matter जीवन में कहीं भी कोई भी आपकी समस्या होती है तो एक बहुत फेमस मूवी का डायलॉग है, it ain't about hitting hard, मतलब तेज हार्ड जो है वो हिट करना जो है वो स्पोर्ट नहीं है, it is about taking the hits, कि कितनी जोर से आप जो है वो गिर सकते हैं और फिर वापस उठ सकते हैं। सो, राजपूत शासक पृथ्वीराज जीत गया और जीत के खुशी में एक साल तक उसने युद्ध का प्रिपरेशन ही नहीं किया। उसके बाद भोग विलास में पड़ गया और अन्य राजपूत राजाओं के साथ युद्ध में उलझ गया वो। क्यों? क्योंकि उसका मिशन था एक साइड मथुरा कन्नौज और एक साइड पूरा सोलंकी गुजरात जो है वो कैप्चर करना है। तो पृथ्वीराज लग गया उस काम में, ठीक है। लेकिन पृथ्वीराज की समस्याएं यहां पर खत्म नहीं हुई, क्योंकि मोहम्मद गौरी को उसकी हार इतना गहरा हिट कर गई कि एक साल तक मोहम्मद गौरी घर ही नहीं गया। मोहम्मद गौरी जो है वो लाहौर के आसपास वाली एरिया में भटकता रहा, सेना इकट्ठा करता रहा और इंटेलिजेंस, उसने स्पाइस छोड़ दिए अपने, उसने इंटेलिजेंस इकट्ठा करी कि राजपूतों से निपटना कैसे है। उसको अंत में पता चला कि आमने सामने की बैटल में तो राजपूतों से जीतना है, कोई मतलब नहीं है, दिन दिहाड़े तो आप राजपूतों को हरा नहीं सकते, खुले मैदान में एटलीस्ट, मतलब स्पेशली खुले मैदान में तो राजपूतों को हरा नहीं सकते। उसने एक साल तैयारी करी। जब एक साल तक पृथ्वीराज, मतलब कई अकाउंट्स में है कि पृथ्वीराज बहुत ज़्यादा भोगविलासी था, तो अय्याशियों में पड़े हुए थे राजपूत, ठीक है, और दूसरी साइड घोरी जो है वो प्रिपरेशंस में लगा हुआ था। तो 1192 की जब बैटल हुई तो अब घोरी ने बहुत आसानी से पृथ्वीराज को हरा दिया। क्यों? Because Prithviraj was not prepared और घोरी उस समय प्रिपेयर्ड था। ये इतिहास का एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है कि प्रिपरेशन से आप किसी भी समस्या को, मतलब well thought out, well sort out strategy से आप किसी बड़ी से बड़ी समस्या को जो है वो निपट सकते हैं, ठीक है। After his victory Prithviraj did not try to pursue the dispirited Ghurid army. देखिए, तराइन के मैदान से घुरिड आर्मी को भागना पड़ा। कई किलोमीटर तक उनका पीछा किया भी होगा, लेकिन केवल कई किलोमीटर तक। सेंस यहां पर यह बनती थी कि उन्हें काबुल से पीछे धकेल दिया जाए, उनका पीछा जो है वो लाहौर काबुल तक किया जाए और काबुल से पीछे धकेल दिया जाए और काबुल को और लाहौर को कंसोलिडेट किया जाए, ताकि फिर से मुड़कर कोई भी अरबी तुर्की भारतीय उपमहाद्वीप पर अगले आने वाले कई सालों, कई डेकेड्स तक एंटर ना कर सके। सभी राजपूतों को यूनिफाई होकर यह करना चाहिए था, लेकिन किया नहीं। 15, 20, 25, 30 किलोमीटर फॉलो किया और फिर उसके बाद छोड़ दिया। उसके बाद लाहौर वाले एरिया में भटकता रहा मोहम्मद गौरी और सेना इकट्ठा करी। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पंजाब तो उसके पास था ही, हाईली प्रोडक्टिव रीजन, लड़ाकू ट्राइब्स हैं दुनिया भर की, सेना इकट्ठा करी, राजपूतों के बारे में सीखा। एक साल के बाद फिर से सेम मैदान में लड़ाई हुई और पृथ्वीराज को हारना पड़ा। इस बार बहुत बुरी हार हुई इनफैक्ट पृथ्वीराज की। पृथ्वीराज ने या पृथ्वीराज या राजपूत सेनाओं ने घोरी का पीछा क्यों नहीं किया? कुछ कारण है, देखिएगा। इधर because he did not want to venture into hostile territories. पहला कारण यह है कि वो लाहौर पंजाब के एरिया में राजपूत जो है वो नहीं जाना चाहते थे, क्योंकि राजपूतों का बेस बहुत दूर रह गया था और लाहौर पंजाब जो है वो काफी समय से तुर्कियों के कंट्रोल में था, तो ये हॉस्टाइल रीजन था, far away from his base. और because he thought that like Ghaznavids Ghurids too would be satisfied to rule over Punjab. दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट जो गलती पृथ्वीराज की रही वो थी मोहम्मद गौरी के इन्वेजन को अंडर एस्टिमेट करना। मोहम्मद गौरी के इन्वेजन को मियर प्लंडरिंग जो है वो समझ लिया पृथ्वीराज चौहान ने। ये कैलकुलेट किया है या ये एस्टिमेट लगाया कि मोहम्मद गौरी जो है वो गजनी की तरह केवल दिल्ली को प्लंडर करना चाहता था, अदरवाइज वो पंजाब मुल्तान के एरिया में ही राज करेंगे, वो हमारे एंटर ही नहीं कर सकते, हम फिर से अगर आएंगे तो हम फिर से डिफेंस लगा देंगे, ठीक है। तो पृथ्वीराज इस ओवर कॉन्फिडेंस में था, उसने अंडर एस्टिमेट किया कि घुरिड जो है वो मोहम्मद गौरी अगली बार सेना भी ज़्यादा लाएगा और राजपूतों के बारे में पूरा सीख के भी आएगा कि राजपूतों को कैसे हराना है, और वो दिल्ली को जीतने के लिए आ रहा है, ना कि दिल्ली को लूटने के लिए, ठीक है। तो ये मिसकैलकुलेशन थी राजपूतों की तरफ से। Thus he treated the siege of Tabarhinda only as a frontier fight and was satisfied with capturing it after a siege of few months. So Tabarhind को कुछ कुछ महीनों बाद तबरहिंद को कैप्चर किया, केवल तबरहिंद से आगे लाहौर तक राजपूत सेनाएं मूव नहीं करी, ये सबसे बड़ी समस्या थी। तबरहिंद के बाद अगर वो लाहौर और लाहौर के बाद पेशावर, यानी कि अगर वो काबुल तक घसीट देते, यानी कि खैबर बोलन दर्रे को, खैबर या गोमल दर्रे को अगर वो प्रोटेक्ट कर लेते, तो सेनाएं जो हैं वो काफ़ी लंबे समय तक बाहरी सेनाएं एंटर नहीं कर सकती थी, जो कि राजपूतों ने नहीं किया।
अगर पृथ्वीराज एक्सपेंड करना ही चाह रहा था सोलंकियों की तरफ तो सोलंकियों को अपने साथ जोड़ के उसको काबुल कंट्रोल में करना चाहिए था, क्योंकि नॉर्थ की जो टर्किक ट्राइब्स हैं वो मुसलमान मुसलमानों की तरफ होस्टाइल हैं, लेकिन हिंदुओं से उनके रिलेशन अच्छे रहे हैं क्योंकि वो भी लगभग बुद्धिज्म को फॉलो करते हैं, और हिंदुइज्म बुद्धिज्म जो है वो यहाँ पर अच्छा रिलेशन है हिंदुइज्म बुद्धिज्म का, या वैष्णविज्म और बुद्धिज्म का आपस में ठीक था रिलेशन भारत में। तो इतिहासकार जो है वो अपना सर पटकते हैं कि क्यों क्यों नहीं उस समय जो है वो दिमाग की बत्ती जली राजपूतों की या पृथ्वीराज की कि काबुल को कंट्रोल करें। इतिहास कुछ और होता आज अगर पृथ्वीराज एक साल जो है वो मस्ती में नहीं पड़ता, मतलब सेलिब्रेशन में नहीं उतरता, और अगर वो एक्सपीडिशन करता बाकी राजपूतों को जोड़कर वो काबुल को कंट्रोल कर लेते तो ठीक है, आज इतिहास कुछ और हो सकता था। खैर, Chauhan ruler Prithviraj treated the struggle treated the struggle with Muhammad Ghori as only a frontier fight is strengthened by the fact that after his victory he made a little preparations for a future contest with Ghurid chief. Prithviraj ने घोरी के साथ जो युद्ध है वो केवल प्लंडरिंग का युद्ध और केवल मतलब एक बॉर्डर तक भी बॉर्डर तक ही सीमित रहने वाले युद्ध की तरह ट्रीट किया, फ्रंटियर फाइट उसको कहेंगे, ठीक है। उस तरह मतलब ऐसा युद्ध जो केवल बॉर्डर पे ही रहेगा कि यहाँ से एक साइड से ऑफेंस आया, एक साइड से डिफेंस आया, हम दोनों लड़े और बॉर्डर तक ही जो है वो युद्ध रहा तबरिंद वाले एरिया में, इस तरह ट्रीट किया। फर्दर जो है वो एक्सीडिंग इन्वेजन की तरह ट्रीट नहीं किया, ये हमें पता चलता है क्योंकि फिर राजपूत राजाओं ने एक डिफेंस जो है वो एक यूनाइटेड डिफेंस क्रिएट करने की कोशिश की नहीं। क्यों? क्योंकि चौहान जो है वो गढ़वाल से लड़ते रहे, चौहान सोलंकियों से लड़ते रहे, चौहान परमारों से लड़ते रहे। चौहानों का कॉन्फ्लिक्ट सबसे था। क्यों? क्योंकि चौहानों का एम्बिशन था कि सोलंकियों को, परमारों को, गढ़वालों को सबके सबको अपने अंडर लेकर आना है, और बाकी सब चौहान राजा भी यही चाहते थे कि हमारे अंडर सब हों। तो ये ईगो कॉन्फ्लिक्ट जो है ना चौहानों का, या नॉट जस्ट चौहान लेकिन सभी राजपूतों का जो ये ईगो कॉम्प्लेक्स है, ये उनकी हार का एक बहुत बड़ा कारण बना। क्यों? क्योंकि इस, इस ईगो कॉम्प्लेक्स की वजह से यूनिटी नहीं आई उनके अंदर, और यूनिटी नहीं आई तो दूरदर्शिता, फार साइटेडनेस नहीं आई कि हमारी यूनिटी की वजह से ही काबुल जो है वो प्रोटेक्शन में रहेगा या नॉर्थ वेस्ट जो है वो प्रोटेक्टेड रहेगा। अगर हम यूनिफाइड नहीं रहे तो नॉर्थ वेस्ट प्रोटेक्टेड नहीं रहेगा, और अभी जो इन्वेजन्स केवल लूट के लिए हो रहे हैं वो आगे जो है वो हमारी पॉलिटिकल अथॉरिटी हमसे छीन लेंगे। ठीक है, the second battle of Tarain आती है फिर 1192, एक साल गौरी जो है वो प्रिपेयर करता है। Regarded rightly as one of the turning points in Indian history, भारतीय इतिहास में बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट। क्योंकि मैं बोल रहा हूं ना, इतिहासकार सर पटकते हैं, मुझे खुद पर्सनली बहुत गुस्सा आता है, फ्रस्ट्रेशन होती है इस चीज में कि अगर एक साल प्रिपेयर कर लेता, एक साल और प्रिपेयर कर लेता तो इतिहास का कोर्स कुछ और होता आज। ठीक है।
So second battle of Tarain जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है भारत के इतिहास में। Mohammad Ghori had made careful preparations for the contest. Mohammad, whereas Mohammad Ghori की तारीफ हमें यहां करनी पड़ेगी कि एक साल शांति से नहीं बैठा, एक साल उसने बहुत केयरफुल जो है वो प्रिपरेशन करी, छोटी छोटी बारीकियां समझी। अंत में उसको ये समझ आया कि राजपूतों से आमने सामने से तो जीता नहीं जा सकता, यानी एक पिच बैटल दिन दिहाड़े अगर राजपूतों से लड़ोगे तो नहीं जीत सकोगे। तो उसने जो है वो युद्ध में सामदाम लगाया और रात को आक्रमण किया, ऐसे समय आक्रमण किया जब राजपूत सेनाएं अपने खेमे में नशे में टुल थी, ठीक है, और अनप्रिपेयर्ड थे। कहने का मतलब जब राजपूत सेनाएं अनप्रिपेयर्ड थी तब तीन डायरेक्शन से अटैक कर दिया और एक तरह से उनको फंदे में फंसा लिया अपने। जब तक राजपूतों ने अपने आप को तैयार किया तब तक वो उनके घेरे में फंस चुके थे और फिर एक एक करके जो है वो राजपूत सेनाओं को उन्होंने, मतलब पूरी जो राजपूत टुकड़ियां हैं एक एक करके राज, सभी राजपूत टुकड़ियों को जो है वो हराया और फाइनली जो है वो कैप्चर कर लिया पृथ्वीराज चौहान को। और फिर पृथ्वीराज चौहान को कुछ महीनों बाद मारा, ठीक है। अब यहाँ पर ना जो पृथ्वीराज रसो कहानी है वो बोलती है कि गजनी जाकर पृथ्वीराज की मृत्यु हुई, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। पृथ्वीराज को हराने का घोरी का कारण क्या था? दिल्ली और अजमेर अपने कंट्रोल में लाना है ना, ताकि गुजरात तक का ट्रेड अपने कंट्रोल में आए। तो पृथ्वीराज को मार के क्या मिल जाएगा? पृथ्वीराज और उसके जो नोबल्स हैं उसको मार के क्या मिल जाएगा? अगर आप उसको मार देंगे तो जितने भी ट्रेडमैन हैं वो तो भाग जाएंगे, तो आप ट्रेड किससे करोगे जब पूरा का पूरा मार्केट ही भाग गया? तो दैट मीन्स जो लोकल लीडर्स होते हैं उनको जिंदा रखना जरूरी होता है ताकि मार्केट पर धीरे धीरे आपका कब्जा आए। एक बार जब मार्केट पे आपका कब्जा आ गया, एडमिनिस्ट्रेशन आपके हाथ में आ गया, किले पूरे गांव के जितने भी जहां से भी रेवेन्यू आ रहा है वो सब, मतलब पूरा रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन आपके कंट्रोल में आया, पूरा इकोनॉमिक सिस्टम आपके कंट्रोल में आया, उसके बाद आप मारते हैं शासक को। तो वही किया गया, पृथ्वीराज को अजमेर ले जाया गया। अजमेर दिल्ली वाला जितना भी पूरा का पूरा ट्रेड है वो इवेंचुअली धीरे धीरे करके जो है वो सब आ, मतलब सुल्तानों के कंट्रोल में आया और फिर मारा गया पृथ्वीराज को, ठीक है। और यही ट्रेंड हर शासक करता है, ऐसा नहीं है कि केवल तुर्की शासकों ने ऐसा किया, राजपूत शासक भी ऐसे करते हैं, दूसरे को हराकर मार नहीं देते, जिंदा रखते हैं, उसका ट्रेड पहले हथियाते हैं पूरा, मतलब एक एक उसके सामंत को बुलाते हैं, एक एक बैंकर को बुलाया जाता है कि तुम अब इसके साथ नहीं हमारे साथ ट्रेड करोगे और इस कागज पे साइन करके दे रहा है ये, ठीक है। तो पूरी प्रॉपर कागजी कार्रवाई होती है, उस कागजी कार्रवाई के तहत ही काम करना पड़ता है, ठीक है। तो मतलब बहुत सारी कहानियां हैं, बहुत सारी मिथ्याएं जो हैं वो तैरती रहती हैं फोकलोर्स के माध्यम से, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो सब सच हो। मैंने बोला ना दो तरह का इतिहास होता है, एक जो एलीट्स का होता है, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स को पता होता है, और दूसरा जो आम जनता के लिए होता है, ठीक है। तो अगर आप आपको डिसाइड करना है आपको आम जनता बनना है या एडमिनिस्ट्रेटर बनना है, ठीक है, और तो उसी हिसाब से आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि इतिहास के किस नैरेटिव को आपको समझना है, ठीक है।
Muhammad Ghori had made careful preparations for the contest, disgracing many amirs who had not stood firm in the field of battle earlier. So अमीर जो है वो एक टाइटल है, जिस तरह खां, जिस तरह खां एक टाइटल है मिलिट्री जनरल के लिए, उसी तरह अमीर एक टाइटल है। अमीर के पास सेना भी होती है और अमीर बेसिकली एक लैंडेड एरिस्टोक्रेट को कहा जाता है, ठीक है। सो जैसे आपने सुना होगा ना यूनाइटेड अरब अमीरात, ठीक है, तो अमीरात हैं कई, तो अमीरात किसकी होती है? अमीर की होती है। और अमीर कौन है? एक लैंडेड एरिस्टोक्रेट जिसके पास सेना भी है, ठीक है। तो मोहम्मद गौरी के जो अमीर थे, ऐसे अमीर जिन्होंने 1191 में उसका साथ नहीं दिया था, उनको मार मार के भगाया कि तुम हटो, तुम नहीं आओगे दूसरे अमीरों को। क्योंकि अमीर क्यों जुड़ रहे हैं सुल्तान के साथ? क्योंकि अगर युद्ध में जीत गए तो खुम्स के मुताबिक इनाम मिलेगा और हार गए तो जन्नत मिलेगी, ठीक है। हारेगा कौन? अमीर लड़, थोड़ी लड़ता है, अमीर तो पीछे बैठते हैं, सेनाएँ लड़ती है ना उनकी, पैसा अमीर को मिलता है, ठीक है, अमीर फिर अपनी सेना में बांटता है। खैर, It is difficult to form a precise estimate of the forces of two sides according to information of contemporary chronicler Minhaj e Siraj या Minhaj us Siraj. The army of Muhammad Ghori had 120,000 men fully equipped with steel coats, coats आएगा, coats नहीं, coats and armor, and armor, ठीक है। तो मिनहाज ई सिराज ने या मिनहाज ए सिराज ने क्या कहा है कि लगभग 1,20,000 सैनिक जो हैं वो लेकर आया था कौन अपने साथ? मोहम्मद गौरी। और ये सभी सैनिक जो हैं वो हेविली आर्मर्ड थे और ट्रेंड सैनिक थे। उसके अलावा a seventeen century historian Farishta places Prithviraj forces 3000 elephants, 300,000 horsemen and considerable infantry. So Farishta कहता है कि पृथ्वीराज के पास 3000 हाथी, 3 लाख जो है वो घुड़सवार और बहुत ज़्यादा जो है वो पैदल सैनिक। तो ये ओवर एग्जेजरेशन है, दोनों ही साइड, दोनों ही साइड ओवर एग्जेजरेशन होती है। इतने ही सैनिक नहीं होते, होते हैं 25, 30, 50 हज़ार लाख तक तो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं सैनिक। तो 25,000, 30,000, 60,000, 50,000 ये माना जा सकता है कि ये सेनाओं की संख्या रहती होंगी। ये लाखों में सेनाएँ जो हैं वो चक्रवर्ती शासकों की हुआ करती थी, ठीक है। लेकिन ये जो राजपूत हैं या जो तुर्किक हैं, इनके पास इतनी लाखों में सेनाएँ नहीं थी। मुगल साम्राज्य के पास लाख लाखों में चली गई थी सेना, क्योंकि बहुत सारे फिर सूबेदार हो गए थे, ठीक है। और सभी सूबेदार जो हैं वो कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ सेना जो है वो मेंटेन करके रखते थे। मैं आपको समझाऊंगा इक्तेदारी सिस्टम क्या है और मनसबदारी क्या है इवेंचुअली, ठीक है। लेकिन, लेकिन आप ये मान सकते हैं कि पृथ्वीराज की सेना संख्या में ज़्यादा थी और घुरिड्स की सेना की संख्या कम थी। पृथ्वीराज के पास घोड़े एज वेल एज हाथी थे और हाथियों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। 3000 नहीं होंगी तो ज़्यादा होगी, सैकड़ों में या हो सकता है कि हज़ार में हो, लेकिन 3000 हाथी तो बहुत ज़्यादा ही होते हैं, इतने हाथी नहीं थे, ठीक है।
However, we may conclude that the forces fielded by Prithviraj were larger than those bought by brought to the field by his opponent. तो आप ये कंक्लूड जरूर कर सकते हैं कि राजपूत सेनाओं की संख्या ज्यादा थी, ठीक है। अब देखते हैं causes of defeat of Prithviraj in second battle of Tarain. दूसरी बैटल में पृथ्वीराज क्यों हारा, देखिए एक एक करके। The battle of Tarain was more a war of movement than of position. देखिए पृथ्वीराज ने अपनी सेना को तराइन में सेट किया हुआ था, उन्होंने कैंप डाले हुए थे, उन्होंने डिसाइड किया हुआ था कि कैसे कैसे हमारी फ्लैंक्स जो हैं वो सेट होंगी। लेकिन दूसरी साइड घुरिड्स की एडवांटेज क्या थी, राजपूत सेनाओं की डिसएडवांटेज और तुर्कियों की एडवांटेज थी राजपूत सेनाओं के, राजपूत सेनाओं की स्लो मूवमेंट। क्यों? क्योंकि भारतीय सभी सेनाएँ उस समय की और राजपूत सेनाएँ फॉर दैट मैटर हाथियों पर डिपेंडेंट रहती थी कि वो हाथियों के बल पर युद्ध जीतते थे, ठीक है। तो अगर आपके पास हाथी ज्यादा है तो आपकी सेना स्लो है, और टर्किक ट्राइब्स जो हैं वो घोड़ों के दम पर युद्ध जीतती थी और घोड़े जो है वो रिलेटिवली स्ट्रांग है। सो अगर मान लीजिए कि आपने जो है वो इस तरह से, ये आपकी एक फ्लैंक है, तीन फ्लैंक, ठीक है, दो पीछे, फिर मान लीजिए तीन हाथियों की फ्लैंक है और फिर आपने ये घोड़ों की फ्लैंक रखी हुई है और सामने जो है वो केवल घोड़ों की फ्लैंक्स है, तो ये घोड़े जो है वो बहुत आसानी से साइड से और पीछे जा सकते हैं आपके, ठीक है, और आपके ऊपर साइड से और पीछे से आक्रमण कर सकते हैं। तो हाथी सेना में रखना एडवांटेज तो है, लेकिन एक बहुत बड़ी डिसएडवांटेज ये है कि हाथी स्लो होता है और हाथी के साथ सेना जो हो जाती है स्लो हो जाती है, ठीक है। So the lightly armoured mounted archers of Muhammad Ghori kept harassing the slow moving forces of Prithviraj and attacked from all sides. Prithviraj की सेना का हार का कारण पृथ्वीराज की स्लो सेना है। Prithviraj suffered complete defeat, complete defeat, right, कोई ये नहीं कि पार्शियल डिफीट, कंप्लीट डिफीट, पूरा जो है वो पूरी हार हुई उनकी। Prithviraj lacked the insight into real motives of Muhammad Ghori and mistook him as another plunderer. एक और ये पॉइंट पृथ्वीराज के हार का कारण कि मोहम्मद गौरी को केवल प्लंडरर समझा उसने, जबकि मोहम्मद गौरी एक्सपेंशनिस्ट था, ठीक है। Next point, His expansionist policies on assuming the throne alienated many of the rulers of northern India, even though some of them had supported him in the battle. देखिए ये बात हो रही है पृथ्वीराज के लिए। पृथ्वीराज हिमसेल्फ एन एक्सपेंशनिस्ट, मैंने बोला ना, पृथ्वीराज सोलंकियों को कंट्रोल करना चाहता है, परमारों को, चंडेलों को, गढ़वालों को, तोमरों को, सबको पृथ्वीराज कंट्रोल करना चाहता है। तो पृथ्वीराज खुद एक एक्सपेंशनिस्ट है, तो बाकी राजपूत राजा उससे भड़के हुए हैं, खास तौर पे ये जयचंद, ठीक है, गढ़वाल का। क्यों? क्योंकि जयचंद की लड़की को भरी सभा से जो है वो उठाकर ले आया था पृथ्वीराज, और जयचंद को दिल्ली नहीं मिली थी। तोमर जो उनका कॉमन, उनके नाना जो है वो कॉमन थे, ठीक है, तो जो तोमर शासक था उसने दिल्ली जो है वो पृथ्वीराज को दे दी थी, ये कॉमन कहानी है, ठीक है। सो जयचंद के अपने पर्सनल कारण थे, तो जयचंद जो है वो राजपूत शासकों को रोक रहा था कि पृथ्वीराज का साथ मत दो, पृथ्वीराज को अकेला हारने दो।
ठीक है, क्यों? क्योंकि जयचंद को भी लगा कि ये लूट के जाएगा, केवल मोहम्मद गौरी केवल लूट के जाएगा, लेकिन यहाँ पर जयचंद भी गलत था। जयचंद अगर साथ दे देता पृथ्वीराज का उस समय तो इतिहास का कोर्स में जैसे बोल रहा हूं कि कुछ और होता। ठीक है, Prithviraj camp suffered from weaknesses of Rajput policy such as lack of political unity, weak leadership. ठीक है, मैंने बोला ना पृथ्वीराज का पूरा कैंप जयचंद की वजह से पृथ्वीराज के कई राजपूत, कई राजपूत शासकों ने पृथ्वीराज का साथ नहीं दिया, समय पर सेनाएं नहीं भेजी। ठीक है, जयचंद ने समय पर जो है वो अपनी सेनाओं को पीछे हटा लिया, राइट। सो पृथ्वीराज को इस समय इस तरह का एक धोखा भी जो है वो अन्य राजपूतों की तरफ से हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं गलती पृथ्वीराज की भी है, पृथ्वीराज ने बनाकर नहीं रखी सबके साथ, तो ये डिसयूनिटी राजपूतों के बीच राजपूतों के हार का कारण बनी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं बैटल ऑफ चंदावर। अब 1191 में हारा कौन? मोहम्मद गौरी। लेकिन 1192 में मोहम्मद गौरी ने कौन कौन सा एरिया कंट्रोल में कर लिया? लाहौर तो वो करके आया ही है, अब उसके बाद दिल्ली और अजमेर भी है। अब यहां पर बचा गुजरात जो अभी कैप्चर करना है उसे, और इस साइड कन्नौज को कैप्चर करना है। तो अब दिल्ली के बाद उसकी मूवमेंट किस साइड होगी? कन्नौज की साइड होगी। ठीक है, सो कन्नौज में कौन बैठे हैं? गढ़वाल शासक। गढ़वाल शासक कौन? जयचंद। सो जयचंद को किसमें हराया? चंदावर की बैटल में। 1194 Muhammad Ghori advance towards Kannauj and Banaras with 50,000 horseman. अब आप कहेंगे कि 1192 में अगर उसके हाथ में दिल्ली अजमेर आ गया था तो वो तुरंत उसने अटैक क्यों नहीं किया जब हड़बड़ी मची हुई थी? तो जवाब है ग्यासुद्दीन गौरी। ठीक है, ग्यासुद्दीन सेलजुकों से वो उलझा हुआ था, ख्वारिज्मों से लड़ा हुआ था, तो ग्यासुद्दीन की मदद करने के लिए 1192 में वापस जाना पड़ा गौरी को, मोहम्मद को। ठीक है, मोहम्मद जो है वो ग्यासुद्दीन की मदद करके आया 1194 में, फिर उसने कन्नौज को, इतने दो साल उसने दिल्ली और अजमेर को कंसोलिडेट करने में लगाया वो दो साल। So battle was fought at Chandawar in modern Etawah district. Present day Uttar Pradesh की इटावा डिस्ट्रिक्ट में चंदावर नाम के क्षेत्र में ये बैटल लड़ी गई। Jaichand, who is not known to have been a great warrior, suffered disastrous defeat. Jaichand को राजपूत इतिहास में किस तरह रखा हुआ है कि जयचंद जो है वो ग्रेट वॉरियर नहीं था। क्यों? क्योंकि पृथ्वीराज से कॉन्फ्लिक्ट था और पृथ्वीराज को ग्लोरीफाई किया गया है, तो जयपुर जयचंद की जो है वो इमेज धूमिल हुई है। ठीक है, after great slaughter and plunder, fort of Asni Fatehpur district में है, which contained the Garhwal treasure house was plundered. लूट मचाई गई असनी का फोर्ट फतेहपुर डिस्ट्रिक्ट, ये आपको ध्यान रखना है, Etawah district, Fatehpur district. So fort of Asni Fatehpur district, Garhwal treasure लूटा किसने? गौरी ने। फिर उसके बाद अगला क्या है स्टेप? अगला स्टेप है कन्नौज को कैप्चर करना। ठीक है।
और वाराणसी, दो कैपिटल्स है ना इनकी गढ़वालों की। तो Varanasi which was earlier capital of Garhwals was also plundered and large number of temples destroyed. Kannauj was finally captured in 1198. The battles of Tarain and Chandawar laid the foundations of Turkish rule in Ganga Valley. देखिए लाहौर, दिल्ली, कन्नौज, अजमेर, देख रहे हैं आप, ये है इस तरह जो है वो एक्सपेंड किया गोरी ने। अब कन्नौज आ गया हाथ में, तो कन्नौज के बाद ठीक है देखिएगा लाहौर से आ रहे हैं, लाहौर के बाद दिल्ली कैप्चर किया, इस साइड अजमेर, इस साइड कन्नौज, कन्नौज के बाद वाराणसी, वाराणसी के बाद बंगाल, ठीक है, अजमेर, अजमेर के बाद मारवाड़ और मारवाड़ के बाद गुजरात, ठीक है, और नीचे नीचे यहाँ पर कलिंजर, कलिंजर के रास्ते देवगिड़। तो ये एक एक करके मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा कि कहाँ कहाँ पर ये मूवमेंट हुई है। ये फर्दर आगे आने वाले दिल्ली सुल्तानों ने मूवमेंट किया है, लेकिन मोहम्मद गौरी 1198 तक उसके हाथ में अजमेर और कन्नौज था। वाराणसी को उसने लूटा, ठीक है, वाराणसी तक लूट मचाई, लेकिन पॉलिटिकल कंट्रोल में अजमेर, कन्नौज, दिल्ली, लाहौर। यहां से अब वो अपनी भुजाओं को आगे बढ़ाकर बंगाल और गुजरात को भी कंट्रोल करेंगे। देखिए, देखते जाइए, ठीक है। Apart from sporadic uprisings, there was no large scale resistance in the area to Turkish rule. तुर्की आए जब बड़े-बड़े राजपूत राजा उनको नहीं हरा सके, तो छोटे-छोटे जमींदारों ने जब लड़ने की कोशिश करी तो मतलब छोटे-छोटे अपराइजिंग्स हुए, बट कोई भी मतलब वर्थ जो है वो नहीं था कि वो राजपूतों को, मतलब तुर्कियों को जो है वो शक्ति से हटा सके। However, it took Turks over 50 years to stamp out all opposition and to consolidate their hold over the area. 50 साल लगे उसके बाद, यानी कि पूरी स्लेव, लगभग पूरी की पूरी या आधी जो है वो स्लेव डायनेस्टी इसी काम में, या इल्तुतमिश का लगभग पूरा करियर इसी काम में लग गया कि राजपूतों को कंट्रोल में लाया जा सके, ठीक है। Next, causes of defeat of Rajput. अब कलेक्टिवली सभी राजपूतों की डिफीट का कॉज देखते हैं, कारण क्या थे, ठीक है। तो मैंने आपको बेसिकली सभी समझा दिए, लेकिन अब उनको स्टेटमेंट में देख लेते हैं। सबसे पहला, breach of natural defences. North west frontier जैसे ही काबुल हाथ से गया ना, देखिए काबुल, कंधार और बीच में गजनी, काबुल हाथ से जाता है तो खैबर, गोमल और बोलन, ये जो तीन दर्रे हैं, ये तीन दर्रे जो है वो खुल जाते हैं भारत के लिए। दैट मीन्स अगर काबुल कंट्रोल में है तो ये तीन दर्रों पर, यानी काबुल अगर कंट्रोल में है ना तो इन तीन दर्रों से कोई सेना जो है वो एंटर नहीं कर सकती। लेकिन अगर काबुल चला गया, उसके बाद यहाँ पर पेशावर, लाहौर हैं, अगर काबुल दुश्मनों के हाथ में है तो इधर से सेनाएं एंटर करेंगी, तो ये जो नेचुरल डिफेंस है ये खत्म हो जाता है जब काबुल जो है वो हाथ से निकल जाता है तो, ठीक है। ब्रीच ऑफ नेचुरल डिफेंस कैसे? The conquest of Afghanistan and Punjab by Mohammad Ghazni breached out outer defence of India. Bharat का आउटर डिफेंस है ये पंजाब और खास तौर पर ये अफगानिस्तान वाला रीजन। यही सेम अंग्रेजों के लिए था भाई। अंग्रेज भी पंजाब को पहले बफर की तरह यूज कर रहे थे, सिख एम्पायर को। फिर रणजीत सिंह के जाने के बाद उन्होंने अफगानियों को जो है वो अफगानियों से युद्ध छेड़ना शुरू कर दिया। फिर अफगानियों के साथ जो है वो एक ट्रीटी टाइप करी, फिर उनको बफर बना लिया ताकि ऊपर से रशिया ना एंटर कर सके। ठीक है, तो भारत में जो भी शासक रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंस रही है कि अफगानिस्तान वाले एरिया को कंसोलिडेटेड रखें, काबुल को कंसोलिडेटेड रखें, ताकि कोई इन दर्रों से सेनाएं लेकर अंदर ना आए। तो जैसे ही अफगानिस्तान और काबुल जाता, अफगानिस्तान और पंजाब हाथ से जाता है तो भारत का नेचुरल डिफेंस खत्म हो जाता है। क्यों? भारतीय उपमहाद्वीप में है ना हिमालय नीचे से पानी से घिरा हुआ है, केवल नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से ही एंट्री है, तो वहां पर काबुल और पंजाब है नेचुरल डिफेंस। जिसने उसको जिसने पंजाब और काबुल को जो है वो कंट्रोल में रखा या अफगानिस्तान और पंजाब को कंट्रोल में रखा अपने, वो मतलब उसका भारत का एम्पायर जो है वो सुरक्षित रहेगा। ठीक है, It enabled hostile forces to stage their forces in the area and to make forays into vital areas of India. अगर अफगानिस्तान और पंजाब जाता है, पंजाब मुल्तान, अफगानिस्तान पंजाब मुल्तान और सिंध, जिसके हाथ से ये एरिया चला गया, अब यहाँ पर जो है वो सेनाएं लगा दी जाएंगी, जैसे गजनी ने किया और फिर घुरिड्स ने इसका फायदा उठाया। ठीक है, गजनी ने पंजाब अफगानिस्तान में अपनी सेनाएं लगाई और जब उसका मन करता था तब वो लूटने चला जाता था। ठीक है, तो ये है नेचुरल डिफेंस का खत्म होने की वजह से। जब उसका मन किया तब वो सोमनाथ लूटा उसने, वाराणसी लूटा, ठीक है, नगरकोट लूटा, हर जगह लूटा उसने जब उसका मन किया। फिर उसके बाद घुरिड्स आए तो जब उनका मन किया उन्होंने एक्सपेंड कर दिया, ठीक है, दोनों पूरा एरिया लूट लूट लिया। सो पंजाब अफगानिस्तान के एरिया में सेना लग जाती है और वो फिर सेना फिर मन मर्जी चाहे लूटे चाहे एक्सपेंड करे, कुछ मर्जी करे। ठीक है, Thus India was technically put on the defensive. तो भारतीय कहाँ पहुंच जाते हैं? डिफेंस में। अगर अफगानिस्तान पंजाब चला जाता है तो भारतीय डिफेंस में आ जाते हैं। ठीक, पहला पॉइंट। सो ये आपको पता चला कि नेचुरल डिफेंस क्या है अफगानिस्तान और पंजाब। दूसरा, lack of strategic consciousness among Rajput. अब राजपूतों को, राजपूतों के साथ सबसे बड़ी समस्या यह है कि राजपूतों के पास दूरदृष्टि नहीं थी, बहादुरी थी, शौर्य था, सारी चीजें थी, लेकिन दूरदृष्टि नहीं थी। उनके आपस की जो ईगो कॉम्प्लेक्सेस की वजह से ना वो आपस में लड़ते रहे और उन्होंने एक मत नहीं जनरेट किया कि हमें नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को कंसोलिडेट करना है ताकि कोई वहां से एंटर ना कर सके। ठीक है, और ये जो लैक ऑफ स्ट्रेटेजिक कॉन्शियसनेस थी, this was due to disunity. अगर यूनिफाइड रहते तो मिलकर सोचते कि हम सबको मिलकर जो है वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को रोकना है। अब यूनिफाइड नहीं थे इसलिए वो क्या थे, इसलिए वो सोच रहे थे कि नहीं मेरा एम्पायर सबसे बड़ा हो तो मैं अपना घर बचा कर रखूं, बाकी जाए भाड़ में। जैसे भारत में आम जनता की सोच भी यही है कि अपना घर के अंदर सब कुछ सुंदर होता है लेकिन बाहर हम कचरा फेंकते रहते हैं। तो ये आज का नहीं है, आज की भारतीय मेंटेलिटी नहीं है, ये मिडिवल टाइम्स में तब भी राजपूतों की यही सोचती थी कि सोचती अपना राज्य जो है वो सुरक्षित रहे, बाकी जाए भाड़ में। ठीक है, तो उन्होंने कलेक्टिवली इंडियन सबकॉन्टिनेंट को प्रोटेक्ट करने की नहीं सोची।
यहां पर एक पॉइंट ये भी आता है कि जो प्रेजेंट डे इतिहासकार या जो प्रेजेंट डे हम इतिहास को जो स्टडी कर रहे हैं, ये हमारा सोचना इसीलिए है क्योंकि नाइनटीन सेंचुरी का नेशनलिज्म का आइडिया हमारे दिमाग में है। हम जब नेशन को इमेजिन करते हैं तो हम पूरा भारतीय उपमहाद्वीप कंसीडर करते हैं, ठीक है। और तब के राजपूतों के लिए जो नेशन था वो उनका खुद का गांव, उनका खुद का क्लैन और उनके खुद के पांच दस आठ पंद्रह जितने भी पंचायत हैं उनके कंट्रोल में, या जितने भी गांव, या मान लीजिए जितना भी रीजन उनके कंट्रोल में, वही उनका नेशन था। और प्रेजेंट डे जो नेशन की छवि है वो पूरा भारतीय उपमहाद्वीप है हमारे दिमाग में। इसलिए हम ये सोचते हैं कि राजपूतों की गलती थी कि उन्होंने यूनाइटेड फ्रंट नहीं दिया। लेकिन राजपूतों की तरफ से सोचे तो उनके दिमाग में ये आइडिया ही नहीं था कि हमें यूनाइटेड होकर जो है वो ये पूरा सब कॉन्टिनेंट प्रोटेक्ट करना है। उनके दिमाग में तो यही आइडिया था ना कि हमें केवल अपना देश प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि पूरा भारतीय उपमहाद्वीप एक देश हो सकता है। ये आइडिया तो नाइनटीन सेंचुरी के बाद हमारे दिमाग में आया है ना, नेशनलिज्म के आइडियाज जब धीरे धीरे भारत में ग्रोथ ऑफ नेशनलिज्म हुआ। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, मुझे बहुत बेहतरीन लगता है ये। I hope आपको समझ आया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। धीरे धीरे अगर आप मेंस लिखना चाह रहे हैं तो ये मेंस का कॉन्सेप्ट है, धीरे धीरे आपको मैं उस लेवल तक भी पहुंचाऊंगा, ठीक है। अभी आपको बहुत कॉन्ट्राडिक्टरी लग रही होगी बात, हो सकता है कईयों को समझ ना आई हो, ठीक है, लेकिन इवेंचुअली समझ आ जाएगी। आगे देखिए, The Rajput states showed a singular lack of understanding और स्ट्रेटेजिक इनसाइट। सिंगुलर लैक, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर की इंपॉर्टेंस नहीं समझे। हिंदू शाही शासक समझते थे, गुजर प्रतिहारों को भी तो पता था ना कि हमें इकट्ठा करके रखना है। लेकिन राइज ऑफ फ्यूडलिज्म एक बहुत बड़ी समस्या थी। धीरे धीरे जब छोटे शासकों को यह पता चला कि हम जो हैं वो सेल्फ सफिशिएंट इकॉनमी बना सकते हैं और सेंटर को चैलेंज कर सकते हैं, तो भारत में सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी की जैसे जैसे कमी होती गई वैसे वैसे भारत जो है वो कमजोर होता गया फॉरेन इन्वेजन्स के लिए, ठीक है। रिच था लेकिन फॉरेन इन्वेजन्स के प्रति कमजोर था, ठीक है। तो ये जो स्ट्रेटेजिक इंसाइट नहीं थी भारतीय किसी भी रूलर में, खासतौर पे पृथ्वीराज के पास उस समय चांस था। पृथ्वीराज के पास चांस था क्योंकि सेना जो है वो सभी राजपूत सेना जो है वो बहुत कॉन्फिडेंट थे, वो आसानी से भगा सकते थे उन्हें, लेकिन वो काम नहीं किया, ठीक है। Thus, no effort was made by them to join together to oust the Ghaznavid from Punjab even after the death of Mahmud, and not just after the defeat after the first battle of Tarain. But Mahmud के मरने के बाद जब सबको पता था कि मसूद निकम्मा है, तो तब भी पंजाब से गजनविड्स को भगाने की कोशिश क्यों नहीं की गई? क्यों? क्योंकि तब उस समय जो है वो अपना ईगो पीना पड़ता, जो दुश्मनी है वो खत्म करके हाथ जोड़ने पड़ते, मतलब हाथ मिलाने पड़ते, ठीक है। तो राजपूत वो करने को तैयार नहीं थे, ये उनकी हार का कारण बने, ठीक है। When the outbreak of internal struggles among his successors, successors led to the loss of their control over most of Western Central Asian territories. So Mahmud के जाने के बाद मसूद और मसूद के जो सक्सेसर्स रहे वो इतने कमजोर थे कि गजनविड एम्पायर खत्म हो रहा था, घुरिड स्ट्रांग हो रहे थे, सेलजुक और ख्वारिज्म गजनविड एम्पायर की जितनी भी होल्ड थी western as well as Central Asia में वो छीन रहे थे उनसे। तो भारतीयों को भी इस समय पंजाब से और काबुल से भगा देना चाहिए था, अफगानिस्तान से भगा देना चाहिए था इसको, गजनविड्स को, लेकिन वो करने के लिए यूनाइटेड फ्रंट लाना जरूरी था। और कोई भी राजपूत शासक जो है वो एक दूसरे के साथ एक किसी भी एक के एक शासक के छत्र में रहने को तैयार नहीं था। लेकिन जब पृथ्वीराज उस पोजीशन में पहुंचा तो पृथ्वीराज के जो पर्सनल एम्बिशंस हैं वो पर्सनल एम्बिशंस जो हैं वो कलेक्टिव जो मतलब कलेक्टिव जो मान सकते हैं कि जो अच्छाई है उसको ओवर पावर कर दिया उसके पर्सनल एम्बिशंस ने, और राजपूत में जो है वो यूनिटी नहीं आ सकी। ठीक है, पर्सनल एम्बिशंस क्या, एक्सपेंड करना, और कलेक्टिव भलाई क्या थी, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को प्रोटेक्ट करना। सभी राजपूत शासक अगर जुड़ के करते तो मजाला कोई एंटर करता। आगे देखिए, other on the other hand even in their weakened conditions the successors of Muhammad remained tactically on the offensive raiding Indian. यहां पर महमूद आएगा, successors of Mahmud remained tactically on the offensive raiding Indian territories in Rajasthan up to Ajmer and beyond and Gangetic areas, Kannauj and Varanasi. अब देखिए महमूद के, ये गजनी की बात हो रही है, ठीक है, गजनी के जाने के बाद भी उसके सक्सेसर भले ही कमजोर हों, लेकिन राजपूत शासक इतने डिसयूनिफाइड थे, इतना जो है वो बटे हुए थे कि वो बहुत आसानी से कन्नौज को, अजमेर को, मथुरा को लूट कर चले जाते थे। यूनाइटेड फ्रंट नहीं था। ठीक है, आगे देखिए, नेक्स्ट है लैक ऑफ पॉलिटिकल यूनिटी, जो मैंने आपको बताई। This lack of strategic consciousness may be explained by a lack of political unity or by the absence of dominant power in Northwest India. Strategic consciousness क्या है कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को कंट्रोल करना है। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोटेक्टेड कैसे रहेगा? जब सब जुड़े रहेंगे या एक बड़ा एम्पायर होगा। और जुड़े सब नहीं रह सके, एक बड़ा एम्पायर नहीं था, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोटेक्टेड नहीं रह सका। ठीक है, This should not, however, be confused with size of size or resources. In terms of size and resources, many of the Rajput principalities of the time were superior both in terms of population, revenue, resources to almost any of the successor states which arose in Western Central Asia after the downfall of Abbasid Empire. अब्बासियों के जाने के बाद जितनी भी सक्सेसर आए, चाहे वो सेलजुकी हो, गजनविड हो, घुरिड हो, ख्वारिज्मी हो, समिद समनिद हो, जो भी हैं, अब्बासियों के बाद जितनी भी एम्पायर आए ना वेस्टर्न, सेंट्रल और मिडल ईस्ट में, मतलब एशिया में, ठीक है, कोई भी राजपूत शासकों से ना ही उनकी संख्या थी सेना की ज्यादा, ना ही राजपूत शासकों के बराबर का उनका इकोनॉमिक रिसोर्सेज थे। तो अगर इकोनॉमी ही स्ट्रांग शासन की, अगर एकमात्र अगर इकोनॉमी की वजह से ही राज्य जो है वो स्ट्रांग होता है, तो राजपूतों से तो स्ट्रांग कोई होना ही नहीं चाहिए था उस समय। बट स्टिल तुर्की उनसे जीत गए, क्योंकि भले ही उनकी इकोनॉमी कितनी भी स्ट्रांग हो, लेकिन यूनिटी ना होना, एक लीडरशिप ना होना, दूरदृष्टि ना होना, ये बहुत बड़े फैक्टर्स थे उनकी हार के, और जो कि उनकी हार का कारण बने भी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, growth of feudalism in Indian society. अब ये एक बहुत बड़ा कारण है डिसयूनिटी का। डिसयूनिटी क्यों? क्योंकि एक शासक ये सोचता है कि मेरे नाम पर इतिहास, मेरे नाम पर सारे फोकलोर गिने जाए, मेरे नाम पर सारे किले बने, मेरे नाम पर सारा जो है वो इतिहास लिखा जाए। सभी राजपूत शासकों को ये अहम था। और प्रतिहारों के, और नॉट जस्ट प्रतिहार, हर्षवर्धना या हर्षवर्धना से पहले भी अगर गुजर, अगर आप गुप्तों को देखें तो उनके जाने के बाद इवेंचुअली भारतीय राज्य जो है वो छोटे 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 टुकड़ों में टूटते जा रहे हैं। यानी अगर गुप्तों ने north west east west, north south east west पूरे भारत को कंट्रोल किया है, तो गुप्तों के जाने के बाद नॉर्थ वर्धनों के हाथ में, साउथ जो है वो अलग, मतलब पांडे पल्लवों चालुक्य उनके हाथ में चला गया, ईस्ट जो है वो गौड़ों के हाथ में और फिर पालों के हाथ में। ठीक है, फिर उसके बाद हर्षवर्धना के जाने के बाद ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल है, ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल के बाद राजपूतों का स्ट्रगल है। तो धीरे धीरे भारत के टुकड़े होते जा रहे थे। इसको कहा जाएगा फ्यूडलिज्म, सामंतवाद। भारतीय जो शासक हैं वो सामंतवादी होते जा रहे थे। यानी मान लीजिए अगर अजमेर में बैठा है चौहान शासक, तो अजमेर के आसपास के जितने भी शहर हैं वहां पर जो भी राजपूत क्लैन बैठा है ना, उसको उसकी सैलरी देने के लिए पैसा तो है नहीं चौहान के पास, तो वो क्या करेगा, जमीन दे देगा कि इस जमीन में से तुम्हें जितना भी रेवेन्यू निकल रहा है वो तुम्हारी सैलरी है, बदले में तुम्हें हमें इतने सैनिक देने हैं मुसीबत के समय। कुछ समय बाद उस जमीन से इतना मुनाफा होने लगा उस फ्यूडल लॉर्ड को कि उसने राजपूत, उसने चौहान को ये आंखें दिखानी शुरू कर दी कि हम तुम्हें सेना नहीं देंगे। इसको कहे, कहा जाएगा फ्यूडलिज्म। फिर क्या हुआ, एक समय ऐसा है कि चौहान खत्म, ये सब आपस में लड़ने लगे कि अब ये सेंटर को यानी अजमेर को कौन कैप्चर करेगा। ठीक है, अजमेर का एग्जांपल लेके बता रहा हूँ। दिस इज फ्यूडलिज्म, यानी छोटे से छोटे टुकड़े में बंटता जा रहा है बड़ा एम्पायर। तो भारत में छोटे से छोटे टुकड़ों में बड़े एम्पायर बंटते जा रहे हैं, तो दैट मीन्स जो सेनाएं हैं वो इन सेनाओं का रख रखाव और सेनाओं को तैनात करने का जिम्मा जो है इन फ्यूडल लॉर्ड्स के पास है। तो अब ये फ्यूडल लॉर्ड डिसाइड कर रहे हैं कि कब सेना भेजनी है और कब नहीं भेजनी। तो अगर फ्यूडल लॉर्ड्स में आपस में यूनिटी नहीं है जैसे कि जयचंद के कहने पर कई फ्यूडल लॉर्ड्स ने सेकंड बैटल ऑफ तराइन में सेना नहीं दी पृथ्वीराज चौहान को, भले ही उसके पास कितनी बड़ी सेना थी बट स्टिल एक बड़ा फ्रंट नहीं था। ठीक है, क्यों नहीं था? Because of feudalism. The growth of feudalism, that is rise of local landed elements in chiefs and weakened and chiefs weakened the administrative structure and military organization of Indian states. Administrative structure क्यों वीक हुआ? क्योंकि अब ये लैंडेड एरिस्टोक्रेसी सेंटर से ज्यादा मजबूत हो गई, उनकी बातें मानना मन-, बंद कर दी। तो एक सेंट्रल अथॉरिटी नहीं होगी तो रेवेन्यू का फ्लो सेंटर की तरफ नहीं होगा, तो पूरा राज्य कैसे स्ट्रांग होगा। दूसरी चीज, अब सेनाएँ अगर ये लैंडेड एरिस्टोक्रेसी अपने बल पर सेनाएँ रख रही हैं और समय पर वो सेंटर को सेना ना भेजे तो सेंटर कैसे डिफेंड करेगा? ठीक है, the rulers had to depend more on the local chiefs for military mobilization who rarely acted in coordination. है ना, सेंटर को, यानी मान लीजिए दिल्ली में अगर चौहान बैठा है, ठीक है, तो पृथ्वीराज को ये जो अपने लोकल लैंडेड एरिस्टोक्रेसी है इनको बोलना पड़ेगा कि भैया अपने 2000, 3000, 5000 जितने भी सैनिक हैं वो एक एक करके भेजो, ठीक है, युद्ध लड़ना है मुझे। और मान लीजिए युद्ध है आज, सेना आ रही है परसों, ठीक है, क्यों? क्योंकि उस तक खत लेट पहुँचा, थोड़ा दूर था वो, ठीक है, सेना आई उसकी परसों, तो फिर क्या फायदा उस चीज़ का। तो लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन ये क्यों है? क्योंकि बहुत ज़्यादा डिसेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी। अगर सेंट्रलाइज्ड होती तो सबको खत सेम समय में जाते और सबको प्रेशर होता कि तुम्हें सेम समय में सेनाएँ भेजनी है। सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी से ये फायदा होता, ठीक है। On the other hand, the tribal structure of Turks and growth of Iqta system enabled the Turks to maintain large standing armies for a long period of time. अब देखिए, तुर्कियों ने इक्ता सिस्टम डेवलप कर लिया था, ठीक है, ईरानियों से सीखा इन्होंने, तुर्कियों ने भी इक्ता सिस्टम। इक्ता सिस्टम बेसिकली क्या था कि जो ये लैंडेड एरिस्टोक्रेट्स हैं ये बेसिकली मिलिट्री ऑफिसर होंगे और ये they were be provide, they will be provided salary by the centre. Centre की तरफ से उनको सैलरी मिलेगी। दैट मीन समय आने पर वो सेना भी देंगे, क्योंकि सैलरी फंसी हुई है उनकी, तो उनको सेना देनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये इक्तेदारी सिस्टम आगे मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। तो बेसिकली इक्तेदारी सिस्टम जो है वो ज़्यादा सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी की तरफ बढ़ता है। तो Turkic tribal structure, tribal structure मतलब सभी भाईचारा सबका, और भाईचारे में वो जान देने को तैयार है। राजपूतों में भी है ये, लेकिन राजपूतों में आपस में लड़ाई है, लेकिन ट्राइबल स्ट्रक्चर आपस में काफ़ी वेल निट है। दूसरी, दूसरी बात इक्तेदारी सिस्टम। तीसरी बात खुम्स की वजह से, इनाम के लालच की वजह से लड़ने मरने को सब तैयार, ठीक है। तो ये सब जो है वो प्रोज रहे किसके लिए? घुरिड्स के लिए। और कौन रहे राजपूतों की? उनकी फ्यूडल सिस्टम, डिसयूनिटी। नेक्स्ट आएगा उनकी पुअर ऑर्गेनाइजेशन और वीक लीडरशिप।
अब आप कहेंगे राजपूत लीडर्स की तो दाद दी जाती है, वो कहानियों में लीडरशिप बहुत कमजोर थी उस समय उनकी, ठीक है। Although the Rajput forces were not inferior in numbers, Rajput forces संख्या में ज्यादा थी, और in the quality of their mounts and weapons they were definitely inferior in term of organisation and leadership. जैसे मैंने कहा ना कि मान लीजिए दस हजार की सेना जो है वो लेकर आनी है, लेकिन वो दस हजार की सेना दस अलग अलग लोकल लीडर लेकर आएँगे, लोकल फ्यूडल लॉर्ड लेकर आएँगे। तो मान लीजिए पहले दिन केवल तीन आए, बाकी तीन एक हफ्ते बाद आ रहे हैं, कुछ तीन जो है वो दो महीने बाद आ रहे हैं। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, दिस वाज वीक लीडरशिप, ठीक है, poor organisation and weak leadership. The large Rajput armies were which face the Turks did not have a unified command. अब देखिए, मान लीजिए दस हजार सैनिक लड़ रहे हैं, सामने तीन हजार तुर्की हैं, लेकिन वो दस हजार सैनिक दस अलग अलग कमांडर्स के अंडर हैं। तो वो दस कमांडर्स में आपस में डिफीट है, नहीं मेरी स्ट्रेटजी से लड़ेंगे, नहीं मे आपस में उनमें कॉन्फ्लिक्ट है कि नहीं मेरी स्ट्रेटजी से लड़ेंगे, नहीं मेरी स्ट्रेटजी से लड़ेंगे। वो सब राजपूत राजा सोचते हैं कि इस युद्ध की ग्लोरी हमारे नाम पर लिखी जाए, ठीक है। तो भले ही सेना की संख्या ज़्यादा है, लेकिन सेना सेंट्रली ऑर्गेनाइज्ड नहीं है, जबकि टर्क्स जो हैं वो सुल्तान की कमांड पर चल रहे हैं सारे, ठीक है। The large Rajput armies which faced Turks did not have a unified command, being brought to field and led by their own feudatory lords या रूलर्स। जितने भी मान लीजिए चौहान लेकर आ रहा है और चौहान अपने साथ दस फ्यूडल लॉर्ड्स को लेकर आया है, ठीक है, तो ये जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं इनकी अपनी सेनाएँ हैं और चौहान के कहने पर नहीं चलेंगी, ये सेनाएँ फ्यूडल लॉर्ड के कहने पर चलेंगी। ये है ड्रॉबैक ऑफ फ्यूडेटरी सिस्टम, क्योंकि जो सेना है वो फ्यूडल लॉर्ड की मानेगी, सेना जो है वो सेंट्रल अथॉरिटी की नहीं मानेगी। जबकि सेना अगर सेंट्रल अथॉरिटी की नहीं मान रही है तो ये एक बहुत बड़ा डेवस्टेशन है, ठीक है, जो कि राजपूतों को फेस भी करना पड़ा। It was it was difficult to manoeuvre such a heterogeneous forces, ठीक है। क्यों? क्योंकि चंडेल कह रहे हैं कि हम तो अलग तरीके से लड़ेंगे, परमार कह रहे हैं नहीं हम अलग तरीके से लड़ेंगे, चौहान कह रहे हैं नहीं हम अलग तरीके से लड़ेंगे, गढ़वाल कह रहे हैं हम अलग तरीके से लड़ेंगे, ठीक है, प्रतिहार कह रहे हैं हमारा तो हम तो सीन ही अलग है, हम तो आ ही नहीं रहे सेना में लड़ने तुम्हारी तरफ से। तो ये जो बटा हुआ है ना, ये जो सब क्लैंस अपने अपने नाम के हिसाब से बटे हुए हैं और उस हिसाब से लड़ रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी डिसयूनिटी है। जबकि दूसरी साइड सब अल्लाह के नाम पर लड़ रहे हैं क्योंकि वो जिहाद का नाम लेकर आए हैं, इसलिए वहां पर सब जो है वो अल्लाह के नाम पर लड़ रहे हैं, सुल्तान के नाम पर नहीं लड़ रहे हैं। सुल्तान जिहाद करवा रहा है लेकिन वो अल्लाह के नाम पर लड़ रहे हैं क्योंकि वो जिहाद का नारा लगवा कर लाया है सबको। इस तरह की यूनिटी नहीं है राजपूतों में, ठीक है। नेक्स्ट, राजपूत सेना की इनहेरेंट वीकनेसेस, पुरानी चली आ रही वीकनेसेस। देखिए इसका मतलब मैं आप राजपूत सेनाओं की वीकनेसेस गिना रहा हूं आपको, इसका मतलब ये नहीं है कि राजपूतों की कोई पॉजिटिव साइड ही नहीं है, बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, बहुत सारे हैं, अनगिनत हैं। उनकी मिलिट्री के डिसिप्लिन, उनकी मिलिट्री की क्राफ्ट, मतलब युद्ध नीतियां, लेकिन तुर्कियों के खिलाफ नहीं। तुर्कियों का सीन, सीन थोड़ा अलग था, बिल्कुल नए तरीके के ओपोनेंट्स थे।
क्योंकि भारतीय राजा जो है वो स्लो सेनाएं लेकर लड़ते थे आपस में, खुले मैदान में आ जाते थे। राजपूतों का रूल था खुले मैदान में आ जाओ, बगैर किसी चालाकी चतुराई के लड़ना है। लेकिन तुर्कियों का ऐसा नहीं था, तुर्की हर चालाकी चतुराई का इस्तेमाल करेंगे जीतने के लिए। तो जहां पर राजपूत ज़्यादा इंटेलिजेंट तरीके से नहीं लड़ते थे, बहुत कोड रूल्स से लड़ते थे और मतलब खुले मैदान में आकर लड़ने वाला सीन था उनका, वहीं पर तुर्की जो है वो बहुत, क्योंकि रिसोर्सेज की कमी होने की वजह से बहुत स्मार्टली उनको खेलना पड़ता था। ठीक है, The Rajput forces tended to be heavy, slow moving mass centered on their elephants. Rajput सेना भारी बख्तरबंद घोड़े। अब एक राजपूत सैनिक जिसने 25-30 किलो का आर्मर पहन रखा है, 30 किलो की तलवार ले रखी है, फिर वो लड़ने जा रहा है, इतने में तो वो अपनी तलवार घुमाएगा, उतने में तो चार थप्पड़ लग जाते हैं। ठीक है, मतलब कहने का मतलब पॉइंट मेरा ये है कि राजपूत सेनाएं रिलेटिवली बहुत स्लो थी, जबकि सामने तुर्कियों की सेना घोड़े पर बैठे हैं, light infantry, light armoured cavalry, बहुत तेजी से घूम रहे हैं वो उनके आसपास, कॉम्पोजिट बोज हैं, मंगोल बोज हैं, और बहुत सटीक जो है वो तीरंदाजी करते हैं वो घोड़े पर बैठ के। ऐसे सैनिकों से आपको लड़ना है और आप हाथी लेकर आए हैं। जैसे सेम जो है वो, अ, अकबर का जब युद्ध हुआ था हेमू के खिलाफ, हेमू भी हाथी में बैठ के आ गया था, भरे मैदान में हाथी में बैठ के आ रहा है, अलग से दिख रहा है कि उसको मारना है, उस एक को मार रहा है, सारी सेना सरेंडर कर देगी। बहुत आसानी से मुगल सेनाओं ने जो है वो हेमू को मार दिया था। क्यों? क्योंकि हेमू अलग से हाथी में चमक के बैठा हुआ था, आंख में तीर मारा था बिल्कुल बीच में, मतलब तीरंदाज इतने शार्प थे। करना क्या था, अब इसे तीरंदाजों की एक टोली को किसी तरह हेमू के हाथी के पास पहुंचना है। ठीक है, तो इस तरह की गलती करते थे, हाथियों में बैठकर आ रहे हैं, बहुत स्लो हाथी चल रहे हैं। हाथियों को वो करते थे, वो हाथियों को बख्तरबंद पहनाया, हाथियों को शराब पिलाई, हाथियों को लोहे की सलाखें गरम गरम चुभा दी और हाथी दौड़ रहे हैं सेना की तरफ। अब घोड़े आगे से हट जाएंगे उनके, ठीक है, मान लीजिए ये हाथियों की दो हैं और सामने घोड़े हैं तुर्कियों के, हाथियों को चार्ज कर दिया उन्होंने। अब घोड़े तो तेज है, घोड़े साइड हो गए हाथियों के रास्ते से, ये रास्ता हो गया खाली, तो हाथी क्या करेंगे, हाथी भाग जाएंगे आगे, उसके पीछे इन्फेंट्री है। अब ये बचे घोड़े, घोड़े पीछे से गए और इन्फेंट्री को उन्होंने तुरंत तीर मारने शुरू कर दिए। हाथी तो आपके आगे से हट गया ना, डिफेंस तो आपका खत्म हो गया, खुद ही ने आपने खुद ही ने अपना डिफेंस खत्म कर दिया। तो इस तरह की बहुत आउटडेटेड बैटल टैक्टिक्स का यूज कर रहे थे राजपूत, जो कि अपने उनके हिसाब से सही थी, लेकिन तुर्कियों से लड़ने के लिए आउटडेटेड थी वो। ठीक है, they were beaten by swift cavalry forces which attacked their flanks and rear. The Turks were reputed to be most skillful horseman in the world. आज भी टर्किक हॉर्समैन, टर्किक जो घुड़सवार हैं वो उस समय medieval India के सबसे स्किलफुल घुड़सवार, और उनके घोड़े खास तौर पर उनके घोड़े बहुत ज़्यादा मजबूत और लंबी दूरी तक ट्रैवल करने वाले उनके घोड़े, ठीक है, और खुद भी वो काफ़ी स्किलफुल थे। बचपन से ही उनको ट्रेनिंग यही थी कि घोड़े पर बैठ के जो है वो आर्चरी कैसे की जाती है।
जो कि राजपूतों के लिए बहुत नया था। राजपूतों के आर्चर्स जो है वो जमीन में पैदल पैदल चलते थे राजपूतों के आर्चर्स, जबकि तुर्की आर्चर्स घोड़ों पे बैठ के। सो दैट मीन्स आप समझ रहे हैं, मान लीजिए ये राजपूत सेनाएं हैं, हाथी तो इन्होंने यहाँ दौड़ा दिए, तो तुर्की घुड़सवार ये राजपूत सेनाओं की जो है वो फ्लैंक्स हैं, ठीक है। तुर्की तुर्की घुड़सवार क्या करेंगे, इधर से मूव करेंगे और इधर से वो तीर तलत चलाते हुए जाएंगे। तो राजपूत सैनिक ना आगे भाग सकते क्योंकि आगे हाथी हैं, वो पीछे भी नहीं भाग सकते कि तुर्की घोड़े जो है वो पीछे पहुंच गए उनके। तो तुर्की घोड़े साइड से एज वेल एज पीछे से जो है वो उन पर तीर मारते रहते थे और बीच में राजपूत सैनिक फंस जाते थे, ठीक है। तो एक तुगलुमा मैं आप आगे आपको एक बैटल टैक्टिक सिखाऊंगा, बताऊंगा, मतलब जो बाबर ने यूज करी थी, तुगलुमा क्या है, तुगलुमा तक भी पहुंचेंगे। लेकिन इस तरह की बहुत सारी बहुत तेजी से स्विफ्ट बैटल टैक्टिक, और एक राजपूतों का युद्ध मैदान चूज करने की बहुत बड़ी गलती, खुला मैदान चूज कर लेते थे, खुले मैदान में लड़ेंगे। अब खुले मैदान में घोड़े तो पीछे से आ ही जाएंगे आपके पास, घोड़े को आप कैसे पीछे, मतलब घोड़े तो बहुत आसानी से ही आपकी सेना के साइड में और पीछे आ जाएंगे अगर आप खुला मैदान चूज करेंगे। तो इस तरह की बहुत सारी जो है वो इनहेरिटेड पुराने समय से चली आ रही मिलिट्री वीकनेस थी राजपूतों की, जो कि तुर्कियों से। सो बेसिकली ये वही है, नया ऑर्डर। नया ऑर्डर क्या था, तुर्की फास्ट मूविंग कैवलरीज, और पुराना ऑर्डर क्या है, इंडिया की पुरानी जो है वो हाथियों पर बेस्ड सेनाएं, ठीक है। तो जो नया ऑर्डर था उसने पुराने ऑर्डर को रिप्लेस कर दिया, ठीक है। So yes, this is it for today. आज हमने समझा घुरिड इन्वेजन ऑफ इंडिया, और उसमें हमने पहले बैटल ऑफ कौन सी समझी जहां पर घुरिड हारा था, ठीक है, बैटल ऑफ क्यादरा, फिर बैटल ऑफ तराइन, फिर बैटल ऑफ चंदावर, फिर राजपूतों के हारने के कारण क्या थे हमने समझे, ठीक है। अब आगे आने वाले सेशन में मैंने आपको दिल्ली सल्तनत पढ़ाऊंगा और राजपूतों के, अब बच्चे यहाँ बोलेंगे सर राजपूतों की आप क्रिटिसाइज ही कर रहे हैं। कल कोई एक मैंने कमेंट पढ़ा कि आप ब्राह्मणों को क्रिटिसाइज क्यों करते हैं, ब्राह्मणों ने इतना कुछ बेहतरीन चीज़ें दी, तो उन पर भी डिस्कस करेंगे जब हम आर्ट, आर्किटेक्चर, इन सारी चीज़ों पे बात करेंगे ना, और एंशिएंट पे जब मैं ले जाऊंगा तो ब्राह्मणों के पॉजिटिव पॉइंट्स भी बताऊंगा, या जो ब्राह्मणिक कल्चर है उसने जो पॉजिटिव चीज़ें दी हैं वो भी, क्योंकि जब मैं आर्ट आर्किटेक्चर पढ़ाऊंगा तो राजपूत आर्ट आर्किटेक्चर जो है वो बहुत पॉजिटिव है, और जब एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम हम पढ़ेंगे थोड़ा सा राजपूतों का भी, तो वहाँ पर आपको मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि पॉजिटिव पॉइंट्स राजपूतों की तरफ से। तो कोई भी चीज़ छोड़नी नहीं है हमें, भले ही वो राजपूत रहे हों, ब्राह्मण हो, मुस्लिम्स में टर्किक हो, अरबी हो, शियाज हो, सुन्नीज हो, सबको कवर करना है हमें, थोरो तैयारी करनी है, किसी भी एंड को लूज नहीं छोड़ना। तो ये मत सोचिए कि, और अगर आप ये प्रोपेगेंडा में फंस गए, मतलब ये सब चीज़ें अगर आप सोच रहे हैं ना, तो आप तैयारी नहीं कर रहे, तो आप ट्रोलिंग का काम कर रहे हैं। और अगर आप ट्रोलिंग कर रहे हैं तो मेरे से, मेरी हाथ जोड़ के विनती है कि ये काम छोड़ दीजिए, इससे पहले कि आपकी उम्र का प्राइम बीत जाए। अगर आप अपनी उम्र के प्राइम में ना इस समय, यानी सत्रह से तैंतीस पैंतीस साल की उम्र में, तो करियर बनाने की तरफ ध्यान दीजिए, ये सब ट्रोलिंग को छोड़िए, कुछ नहीं होगा इससे, ठीक है। खैर।
आज के सेशन को यहाँ करते हैं कंक्लूड। अभी तक आपने सेशन देख लिया है तो कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। पिछले सेशन जरूर देखिएगा, studyIQ के चैनल पर जाएंगे, मेरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान, पिछले सेशंस को आप एक्सेस कर सकेंगे। ठीक है, पिछले सेशंस देखिए, थॉरली कॉन्सेप्ट जनरेट करते जाइए और अपना कमेंट जरूर दीजिएगा मुझे कि सेशन अच्छा लगा, बुरा लगा या जैसा भी फील कर रहे हैं। ऑलराइट, सो आज करते हैं सेशन को कंक्लूड, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care, have a nice day.